Hello everyone, this is Doctor Anuj Kumar and welcome to you your YouTube channel Fearless Innocent Math. Dear students, आज के इस लेक्चर में हम one shot revision करने वाले हैं SEQUENCE AND SERIES का। SEQUENCE AND SERIES जो कि काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, और SEQUENCE और SERIES को लेकर के इस लेक्चर में हम क्या-क्या कवर करेंगे। हम कवर करेंगे कन्वर्जेंस ऑफ SEQUENCE, SEQUENCE की कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी को हम सीखेंगे with definition. Convergence of series, series की जो कन्वर्जेंसी होती है डाइवर्जेंसी होती है वो हम जानेंगे आज के इस लेक्चर में। और फिर कन्वर्जेंस ऑफ SERIES के आपके जो टेस्ट आपके सिलेबस में होते हैं, जिसमें पहला टेस्ट होता है कंपैरिजन टेस्ट, वो हम डिस्कस करेंगे विद एग्जांपल। दूसरा टेस्ट होता है रेशियो टेस्ट, जिसको आप डिलम्बर्ट रेशियो टेस्ट भी कहते हैं, वो हम कवर करेंगे। और फिर हम लास्ट का टेस्ट जो आपका है राबेस टेस्ट, ये हम आज के इस one shot revision में सभी टेस्ट कवर करेंगे जो मैंने आपको बताए हैं। चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। लेक्चर को स्टार्ट करेंगे SEQUENCE से। एक बात ध्यान रखिएगा, SEQUENCE का SERIES में यूज होता है, इसलिए SEQUENCE का बेसिक डेफिनेशन, कन्वर्जेंसी, डाइवर्जेंसी आपको पता हो, क्योंकि इसी का यूज करके हम SERIES का जो है कन्वर्जेंसी डाइवर्जेंसी डिफाइन करेंगे आगे। सबसे पहले बात करते हैं SEQUENCE की या रियल SEQUENCE की। अगर इन जनरली कहा जाए तो एक संख्याओं का क्रम अगर आप बनाते हैं तो वही SEQUENCE बन जाता है, ठीक है। संख्याओं के क्रम को ही हम SEQUENCE कहते हैं। लेकिन अगर मैथमेटिकली इसको डिफाइन करें तो SEQUENCE एक फंक्शन से डिफाइन होती है, और वो एक ऐसा फंक्शन होता है जिसका डोमेन तो होता है नेचुरल नंबर का सेट और जिसका रेंज होती है रियल नंबर का सेट, ठीक है। वैसे ही मैंने डेफिनेशन को बताया यहाँ पर कि a SEQUENCE is defined by a function, इस फंक्शन से इसको डिफाइन करते हैं, और फंक्शन है आपका एफ जो कि नेचुरल नंबर के सेट से आर रियल नंबर के सेट पर डिफाइन है रियल SEQUENCE के केस में, whose domain is capital N। Capital N मतलब सेट ऑफ नेचुरल नंबर, जिसका डोमेन तो होगा नेचुरल नंबर का सेट और जिसकी range and range is capital R, और जो आर है आपका पूरा का पूरा रियल नंबर का सेट भी हो सकता है या फिर रियल नंबर का सबसेट भी हो सकता है, ठीक है। तो SEQUENCE क्या होती है, एक ऐसा फंक्शन होता है जिसका डोमेन होता है नेचुरल नंबर और जिसका रेंज होता है रियल नंबर का सबसेट या पूरा रियल नंबर भी हो सकता है। तो इस फंक्शन को हम SEQUENCE कहते हैं या रियल SEQUENCE कहते हैं, क्योंकि हमने जिसकी रेंज है रियल नंबर लिया है तो उसको हम रियल SEQUENCE भी कह सकते हैं। SEQUENCE को डिनोट करते हैं इस फॉर्म में या फिर इस फॉर्म में, दो नोटेशन होती है, इन दोनों में से किसी फॉर्म को भी आप यूज करके SEQUENCE को डिनोट कर सकते हैं। चलिए इसको डेफिनेशन को थोड़ा सा विजुअलाइज कर लेते हैं। विजुअलाइज करने के लिए मैंने यहाँ पर एक सेट लिया जो कि कैपिटल एन है, जिसको हमने SEQUENCE के लिए डोमेन का नाम दिया है। एक मैंने इधर सेट लिया जिसको हमने रियल नंबर का सबसेट या खुद रियल नंबर का ही नाम दिया है, और इसके बीच में हमने एक फंक्शन डिफाइन करा और इस फंक्शन का नाम हमने दिया एफ, मतलब एक एफ फंक्शन लिया जो कि नेचुरल नंबर के सेट से रियल नंबर के सेट पर डिफाइन है। नेचुरल नंबर आप जानते हैं, नेचुरल नंबर का सेट हमेशा वन से स्टार्ट होता है, तो पहला एलिमेंट इसका वन होगा, दूसरा एलिमेंट टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, इसी तरीके से ये आपका जो है <clears throat> इसी तरीके से आपका कहीं पर एन आएगा और ये इनफाइनाइट तक चलता चले जाएगा। तो वन से लेकर इन्फिनिटी तक जो एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, वो नेचुरल नंबर में बिलोंग करते हैं। तो इसका चूँकि डोमेन नेचुरल नंबर है तो नेचुरल नंबर के हम एलिमेंट्स लिख देंगे। इधर आपका रियल नंबर का सेट बनना है है ना? अब रियल नंबर का सेट क्या बनेगा? अब हमने क्या किया, इस एफ़ फ़ंक्शन को इस वन पर लगाया तो एफ वन आपको मैपिंग मिलेगी, ठीक है? इस टू के लिए आपने इस फ़ंक्शन को लगाया तो एफ टू आपको मैपिंग मिलेगी। थ्री पर आपने फ़ंक्शन को लगाया तो एफ थ्री मिलेगा। सेम तरीके से फोर पर लगाया तो एफ फोर मिलेगा। सेम तरीके से आप एन पर लगाएँगे तो एफ एन मिलेगा। इस तरीके से आपको मैपिंग करने पर ये एलिमेंट्स रियल नंबर के सेट में मिलेंगे। अब इनको मैं नाम ले लेता हूँ, मैंने इसको नाम दिया कि F1 कोई हमारा x1 real number है, F2 कोई हमारा x2 real number है, F3 हमारा x3 real number है, F4 हमारा x4 है, और इसी तरीके से जो Fn आपका रियल Fn जो आपका रियल नंबर बनेगा इधर, वो हमने xn से डिनोट किया। तो यही हमारी SEQUENCE के पैटर्न बन जाएगी। तो अगर हम यहाँ पर SEQUENCE को डिफाइन करें तो इस तरीके से हमारी SEQUENCE डिफाइन हो जाती है, जिसको आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं या फिर आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, क्योंकि एफ एन जो है एक्स एन के बराबर है। एक्स एन यहाँ पर SEQUENCE की एनथ टर्म को डिनोट करती है। अगर आप इसमें एन को रखेंगे वन, क्योंकि एन वन से स्टार्ट होना है, क्योंकि इसका डोमेन जो है नेचुरल नंबर का सेट होता है। अगर एन को वन रखेंगे तो SEQUENCE का पहला एलिमेंट मिलेगा, एन को टू रखने पर SEQUENCE का दूसरा एलिमेंट मिलेगा, एन को थ्री रखने पर SEQUENCE का तीसरा एलिमेंट, एन को एन ही रखेंगे तो एनथ एलिमेंट मिलेगा। इस तरीके से पूरी SEQUENCE आपको मिल जाती है और ये हमारी SEQUENCE ऑफ़ रियल नंबर कहलाती है, जो कि इस फ़ंक्शन से डिफाइन की जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एग्जाम्पल्स लिए। एग्जाम्पल नंबर वन, जैसे कि मैंने एक SEQUENCE डिफाइन की एक्स एन और वन अपॉन एन, चूँकि आप जानते हैं कि एन कहाँ पर बिलोंग करेगा, नेचुरल नंबर में बिलोंग करेगा। अगर हम इस SEQUENCE को ओपन करें तो कुछ इस तरीके से वन अपॉन एन SEQUENCE बनेगी, क्योंकि ओपन करेंगे तो एन आपका वन से स्टार्ट होना है, क्योंकि इसका डोमेन नेचुरल नंबर होता है। एन को वन रखा, एन को वन रखने पर पहला एलिमेंट मिलेगा, एन को टू रखा दूसरा एलिमेंट मिला, एन को थ्री रखने पर तीसरा एलिमेंट, एन को फोर रखने पर चौथा एलिमेंट। इस तरीके से आपको ये इनफाइनाइटली एलिमेंट मिल जाएँगे इस SEQUENCE के, जो कि रियल नंबर के सेट में बिलोंग करते हैं। तो ये हमारा SEQUENCE का एग्जाम्पल हो जाएगा। इसी तरीके से आप SEQUENCE के बहुत सारे एग्जाम्पल बना सकते हैं। ये हमारी SEQUENCE की डेफिनेशन है। तो SEQUENCE की डेफिनेशन ये कहती है फ़ंक्शन से डिफाइन होता है जिसका डोमेन नेचुरल नंबर का सेट और जिसका रेंज रियल नंबर का सेट बनता है। अब बात करते हैं SEQUENCE की कन्वर्जेंसी की या SEQUENCE की लिमिट की। मैं आपको डिटेल में नहीं बताऊँगा, वैसे अगर SEQUENCE की लिमिट के कॉन्सेप्ट को जाने तो बहुत ही बड़ा कॉन्सेप्ट होता है। SEQUENCE SERIES अपने आप में एक पूरी बुक है, लेकिन आपके सिलेबस को देखते हुए मैं इसको बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में बताने वाला हूँ। SEQUENCE के बहुत सारे टाइप होते हैं वैसे तो, oscillatory sequence, oscillatory finitely sequence, oscillatory infinitely sequence, लेकिन आपके सिलेबस में इतना कुछ है नहीं। SEQUENCE का यूज करके हम सीरीज तक जाना है और जितना यूज होगा इतना ही मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि आपकी सीरीज जो है केवल पॉजिटिव टर्म सीरीज आपके सिलेबस में है।
तो उसी के हिसाब से हम SEQUENCE की जो कन्वर्जेंस है उसको डिफाइन करेंगे। आपने SEQUENCE के बारे में जान लिया कि हमने मान लिया कि यहाँ पर xn जो है हमारी कोई SEQUENCE है, ये हमारी कोई SEQUENCE है। इसके कन्वर्जेंस उसकी लिमिट की बात करें तो यहाँ पर हम xn term की लिमिट निकालते हैं, xn term की लिमिट निकालते हैं। और चूँकि आप जानते हैं n natural number के सेट में बिलोंग करता है तो वन से स्टार्ट होकर के इन्फिनिटी की तरफ ही इसको टेंड कराना होगा। तो हम क्या करेंगे, xn की जो है लिमिट निकालते हैं n tending to infinity पर, और हमने मान लिया कि हमें L के बराबर मिला, ठीक है, ये हमें क्या मिला, जो लिमिट आपने निकाली है L के बराबर मिला। तो ये जो लिमिट है ये SEQUENCE के लिए लिमिट कहलाएगी, है ना। और इसके दो केस आपके बन सकते हैं, एक तो होगा कि ये फाइनाइट आए और साथ ही साथ में यूनिक आए। अगर ये फाइनाइट और यूनिक आती है तो SEQUENCE होगी हमारी कन्वर्जेंट। अगर ये फाइनाइट और यूनिक आती है तो SEQUENCE होगी हमारी कन्वर्जेंट। दूसरा केस इसका होगा या तो ये इन्फिनिटी आए या फिर ये माइनस इन्फिनिटी आए। अगर ये लिमिट इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी आती है तो SEQUENCE होगी आपकी डाइवर्जेंट। तो SEQUENCE हमारी बनती है डाइवर्जेंट। बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में डेफिनेशन बताई है। और अगर SEQUENCE कन्वर्जेंट है तो ये एल जो है SEQUENCE की लिमिट कहलाएगी। ध्यान रखना, एल अगर फाइनाइट है और यूनिक है तो SEQUENCE कन्वर्जेंट होती है, एल अगर इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी है तो SEQUENCE हमारी डाइवर्जेंट होती है। और जो भी लिमिट आती है वो उसके लिए लिमिट का काम करती है SEQUENCE के लिए। फॉर एग्जाम्पल, इसको एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे कि ये दो एग्जाम्पल हमें SEQUENCE के चेक करने की, test the convergence of the sequences. दो SEQUENCE दी है, दोनों के लिए हम कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी चेक करेंगे। कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी चेक करने के लिए सॉल्यूशन नंबर वन करता हूं मैं। सॉल्यूशन नंबर वन, अगर सॉल्यूशन वन की बात करें तो सॉल्यूशन में जो आपको SEQUENCE दी है उसको मैं लेट कर लेता हूं एक्सएन के बराबर। ये हमें SEQUENCE दी है और इस SEQUENCE का नाम है n upon n plus one. ये हमारी SEQUENCE है। तो अगर यहां से हम nth term को निकाले तो nth term easily निकाली जा सकती है जो कि n upon n plus one होगी। हमें चेक करनी है इसकी डाइवर्जेंसी और कन्वर्जेंसी। देयरफॉर तो हमें इसकी लिमिट निकालनी होगी n term की n tending to infinity पर। अगर n tending to infinity पर हम इसकी लिमिट निकालते हैं तो ये n upon n plus one आपको मिलेगा। n tending to infinity पर लिमिट निकालनी है तो यहां पर अगर n को इन्फिनिटी रखे ऊपर तो ऊपर से आपको इन्फिनिटी मिलेगा और नीचे भी अगर n को इन्फिनिटी रखेंगे तो इन्फिनिटी प्लस वन मिलेगा। इन्फिनिटी में कुछ भी जोड़े कुछ भी घटाए वो आपको इन्फिनिटी ही देता है। तो ये आपको नीचे भी इन्फिनिटी मिला ऊपर भी इन्फिनिटी मिला, तो ये हो जाएगी इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म।
एक बात ध्यान रखना, इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी में या तो आप एलोस्पिटल रूल लगा सकते हैं, मतलब ऊपर की टर्म का अलग डिफरेंशिएशन, नीचे की टर्म का अलग डिफरेंशिएशन, एक तो वो कॉन्सेप्ट है। लेकिन मैं आपको पूरी SEQUENCE और SERIES में एक सिंपल सा फंडा बताऊंगा। अगर इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म आपकी बनती है तो आप ऊपर से भी एन को कॉमन ले लो, नीचे से भी एन को कॉमन ले लो और उसको आप इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म से हटा दो, फिर एन को इन्फिनिटी रख के इजीली आंसर आ जाता है। It means आपको एन को डिवाइड में लाना है, ठीक है। समथिंग अपॉन अगर एन होगा डिवाइड में तो एन को इन्फिनिटी रखने पर समथिंग अपॉन इन्फिनिटी जीरो बनता है। कैसे बनता है चलिए देख लेते हैं। मैंने क्या किया, ऊपर से भी एन को कॉमन ले लिया और नीचे से भी एन को कॉमन लिया, तो नीचे से एन को कॉमन लेने पर one plus one upon n आएगा, एन से एन हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा और इसको सिंप्लीफाई करके आपको मिला limit n tends to infinity one upon one plus one upon n. आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एन है डिवाइड में आ गया। अब इसमें एन को अगर इन्फिनिटी रखे तो ऊपर से वन मिलेगा, नीचे से वन मिलेगा, प्लस वन अपॉन इन्फिनिटी मिलेगा। वन अपॉन इन्फिनिटी मिलेगा तो वन अपॉन इन्फिनिटी हो जाएगा जीरो, और इसको सिंप्लीफाई अगर करते हैं तो ये आपको वन वैल्यू देगा। मतलब जो SEQUENCE की लिमिट आई है वो हमारी फाइनाइट है। ये हमारी कैसी लिमिट है, एक फाइनाइट लिमिट है। और जस्ट मैंने ऊपर बताया था अगर आपकी फाइनाइट लिमिट आती है तो SEQUENCE होती है कन्वर्जेंट, ठीक है। और ये जो लिमिट आई है यही हमारी कन्वर्जेंस की लिमिट होगी, SEQUENCE की लिमिट होगी। तो आप लिख सकते हैं देयरफॉर एक्सएन जो SEQUENCE है वो कन्वर्जेंट है, एक्सएन SEQUENCE जो है वो कन्वर्जेंट है and converges to the limit, and converges to the limit one. और किस पे कन्वर्ज करती है ये? ये वन पर कन्वर्ज करती है क्योंकि इस लिमिट की वैल्यू वन आई है। तो ये हमारा फर्स्ट एग्जांपल सॉल्व हो जाएगा। सेम तरीके से हम दूसरा एग्जांपल सॉल्व करेंगे जिसमें एक्सएन है टू की पावर एन के बराबर, एक्सएन इक्वल टू टू की पावर एन। ये सेकंड एग्जांपल हमारा होगा। तो सेकंड एग्जांपल हमने लिया, जो आपको SEQUENCE दी है वो है टू की power n, for all n belong करेगा नेचुरल नंबर के सेट में। इसमें भी हम लिमिट निकाल देंगे। अगर आप यहाँ पर भी एक्सएन की लिमिट निकालते हैं तो सिंपल सी बात है, एक्सएन की वैल्यू रखनी होगी जो कि टू की पावर एन आएगा। एन को इन्फिनिटी रखने पर टू की पावर इन्फिनिटी बनेगा और टू की पावर इन्फिनिटी आपका इन्फिनिटी बन जाता है। और इन्फिनिटी अगर लिमिट आए तो मैंने आपको बताया था कि SEQUENCE आपकी होगी डाइवर्जेंट, तो this imply जो आपको SEQUENCE गिवन है वो डाइवर्जेंट है। SEQUENCE जो गिवन है वो हमारी डाइवर्जेंट SEQUENCE है। तो सेम तरीके से एक थर्ड एग्जांपल और आपको बताता हूं मैं, ठीक है। मान लो आपको SEQUENCE दी है एक्सएन इक्वल टू, ये आपको SEQUENCE दी है कॉस वन अपॉन एन, इसकी आपको कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी चेक करनी है। तो यहाँ पर भी हम nth term जो है उसकी लिमिट निकाल देंगे।
यानी कि xn की लिमिट निकाल देंगे। और अगर xn की आप लिमिट निकालते हैं तो xn की वैल्यू रख देते हैं। xn की वैल्यू हमारी है कोस वन अपॉन एन। अब हमें n को यहाँ पर जो है इन्फिनिटी रखना होगा। N को इन्फिनिटी रखने पर कोस वन अपॉन इन्फिनिटी बनेगा और कोस वन अपॉन इन्फिनिटी की जो वैल्यू होती है वो जीरो होती है। One upon something upon infinity हमेशा जीरो वैल्यू देता है, तो कोस जीरो बनेगा, कोस जीरो की वैल्यू आ जाएगी वन। इसका मतलब ये SEQUENCE भी हमारी जो है, क्योंकि फाइनाइट लिमिट आई है तो ये SEQUENCE भी हमारी कन्वर्जेंट है और किस पे कन्वर्ज करती है, लिमिट वन पर कन्वर्ज करती है। तो ये होता है SEQUENCE और उसकी कन्वर्जेंसी, है ना। अब हम क्या करेंगे, इस SEQUENCE को लेकर के हम सीरीज को डिफाइन करेंगे। SEQUENCE तो आपको पता लग गया कि जिसका डोमेन नेचुरल नंबर और रेंज जो है जिसका रियल नंबर होता है वो हमारी SEQUENCE होती है। अब SEQUENCE से हम सीरीज को डिफाइन करेंगे, बहुत सिंपल है। अगर हम SEQUENCE का सम कर दे, SEQUENCE की जितनी भी टर्म्स है उनका सम कर दे, जोड़ दे उनको, तो सीरीज बन जाती है, ठीक है। चूंकि SEQUENCE आपकी इनफाइनाइट टर्म तक जाती है, एन इक्वल टू वन से इन्फिनिटी तक, x one, x two, x three इस तरह करते हुए जाएंगे जब हम, ठीक है। तो इसका मतलब जो सीरीज है वो इनफाइनाइट सीरीज बनेगी SEQUENCE के केस में। तो यहाँ पर वही है, सीरीज और इनफाइनाइट सीरीज को डिफाइन कर लेते हैं। The sum of a sequence is called series, ठीक है। अगर मैथमेटिकली इसको लिखे तो लेट मैंने मान लिया कि u one, u two, u three, इस तरीके से कहीं पर यू एन आएगा, nth term, dot dot infinity, ये कोई SEQUENCE है, बी एनी SEQUENCE, ये हमारी कोई SEQUENCE है, इससे हम सीरीज बनाएंगे। सीरीज बनाने के लिए इनको कब-, सबको क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। Then the expression, then the expression, अब हम एक्सप्रेशन निकालेंगे इन सबको ऐड करके, u one plus u two plus u three, मतलब सभी टर्म्स को हमने ऐड कर दिया, जिसको हम या तो इस फॉर्म में लिख सकते हैं या फिर समेशन की फॉर्म में भी लिख सकते हैं कि एन बराबर वन से इन्फिनिटी यू एन, या सिंपली इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि समेशन यू एन। ये तो आपको पता ही है कि SEQUENCE से बनेगा तो एन वन से स्टार्ट होना है, तो वन से स्टार्ट होकर इन्फिनिटी तक समेशन जाएगा। तो अगर हम SEQUENCE की सभी टर्म को ऐड कर दे तो हमारी सीरीज बन जाती है। तो ये जो एक्सप्रेशन हमने लिखा है तीन फॉर्म में, या तो आप पूरा लिखो या समेशन की फॉर्म में ऐसे लिखो, यही हमारी इनफाइनाइट सीरीज कहलाती है, इज कॉल्ड इनफाइनाइट सीरीज। यही हमारी बन जाएगी इनफाइनाइट सीरीज, ठीक है। जैसे SEQUENCE की कन्वर्जेंसी डाइवर्जेंसी हम चेक कर सकते हैं, ऐसे हम सीरीज की भी कन्वर्जेंसी डाइवर्जेंसी चेक कर सकते हैं। लेकिन सीरीज की कन्वर्जेंसी डाइवर्जेंसी को चेक करने के लिए आपको पहले मुझे एनथ पार्शियल सम की SEQUENCE बतानी होगी। तो अब समझते हैं हम sequence of nth partial sum of a series. Series से हम एनथ पार्शियल सम की SEQUENCE कैसे बनाते हैं, उसके लिए मैंने यहाँ पर लेट किया एस वन को। एस वन का मतलब सीरीज की केवल एक टर्म का सम, ठीक है। एस टू लेट किया यानी कि सीरीज की केवल दो टर्म का sum, u one plus u two. S three let किया सीरीज की फर्स्ट थ्री टर्म्स का sum, u one, plus U two plus U three. ऐसे ही आप एस फोर बनाएँगे, सीरीज की फर्स्ट फोर टर्म्स का sum U one plus U two plus U three और प्लस यू फोर। ऐसे ही हम डॉट डॉट करके एस एन बना सकते हैं, यानी कि सीरीज की शुरू की nth terms का सम यू एन तक चले जाएँगे। तो हमने क्या किया, यहाँ पर कुछ सम्स डिफाइन किए, एक टर्म को लेकर एस वन, दो टर्म को लेकर एस टू, तीन टर्म को लेकर एस थ्री, चार टर्म को लेकर एस फोर और एन टर्म को लेकर के एस एन। ठीक है, अब हमने इसी से SEQUENCE डिफाइन कर दी बस। Then इसी से हमने एक SEQUENCE बनाई एस एन, इसी से हमने क्या बनाया, एक SEQUENCE बनाया एस एन। ये जो एस एन SEQUENCE बनेगी जो हमने सीरीज से बनाई है, ये हमारी कहलाती है सीरीज के लिए sequence of nth partial sum. Then S N is called sequence of, sequence of nth partial sum, sequence of nth partial sum for the series, for the series summation un। तो जो समेशन यूएन सीरीज है उसके लिए nth partial sum की SEQUENCE कहलाएगी। ठीक है, इसको हमने क्यों डिफाइन किया, क्योंकि जो सीरीज का बिहेवियर है, सीरीज का जो नेचर है, वो सारा का सारा इस nth partial sum की SEQUENCE पर डिपेंड करता है। इसी से हम SEQUENCE की कन्वर्जेंसी डाइवर्जेंसी, सॉरी सीरीज की कन्वर्जेंसी डाइवर्जेंसी डिफाइन करने वाले हैं। ठीक है, अगर ये SEQUENCE आपकी कन्वर्जेंट है जो हमने सीरीज से nth partial sum की SEQUENCE बनाई है, अगर ये कन्वर्जेंट है तो सीरीज भी कन्वर्जेंट होती है, और अगर ये SEQUENCE आपकी डाइवर्जेंट है nth partial sum की तो सीरीज भी डाइवर्जेंट होगी। तो सारा का सारा सीरीज का नेचर या सीरीज का बिहेवियर इस SEQUENCE पर ही डिपेंड करता है। इसी से हम डिफाइन करेंगे आगे कन्वर्जेंट एंड डाइवर्जेंट सीरीज। ठीक है, कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट सीरीज को शॉर्ट में ही बताऊँगा। Let summation U N be a series, इसको हमने सीरीज माना, ठीक है, और एस एन को हमने मान लिया इसके लिए nth partial sum, and S N be the sequence, S N be the sequence of nth partial sum, जो कि मैंने अभी डिफाइन की थी। ये हमारी nth partial sums की SEQUENCE है। ठीक है, तब हम क्या कहेंगे, जो समेशन यूएन सीरीज है ये हमारी कन्वर्जेंट होगी। ठीक है, ये हमारी कन्वर्जेंट होगी यदि जो एस एन SEQUENCE है, nth partial sum की जो SEQUENCE है वो कन्वर्जेंट हो। ठीक है, सीरीज हमारी कन्वर्जेंट होगी कब होगी, यदि हमारी जो nth partial sum की SEQUENCE है वो कन्वर्जेंट हो। और nth partial sum की SEQUENCE कब कन्वर्जेंट होगी, जब इसकी आप n tending to infinity पर लिमिट निकालेंगे वो आपको l मिले और ये l आपको फाइनाइट मिले और यूनिक मिले।
फाइनाइट मिले एंड यूनिक मिले, अगर ये फाइनाइट और यूनिक आती है, ठीक है, एस एन की लिमिट, तो इसका मतलब एस एन SEQUENCE कन्वर्जेंट होगी, और अगर एस एन SEQUENCE कन्वर्जेंट है तो सीरीज भी हमारी कन्वर्जेंट होगी। सेम तरीके से ऑन द अदर हैंड ये हमारी डाइवर्जेंट होगी, ये जो सीरीज है ये हमारी डाइवर्जेंट होगी यदि जो एस एन SEQUENCE है वो डाइवर्जेंट हो, यदि एस एन SEQUENCE हमारी डाइवर्जेंट बन जाए तो सीरीज भी डाइवर्जेंट बनेगी। और एस एन SEQUENCE डाइवर्जेंट कब होगी? जब आप इसकी लिमिट निकालेंगे बाय द डेफिनेशन, ठीक है, या तो वो आपको इन्फिनिटी मिलेगा या माइनस इन्फिनिटी मिलेगा, जो कि आपको मैंने SEQUENCE में पीछे कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी में बताया। तो पूरा सीरीज का बिहेवियर एनथ पार्शियल सम की, अ, SEQUENCE पर डिपेंड करता है। अगर ये SEQUENCE कन्वर्जेंट तो सीरीज कन्वर्जेंट, अगर ये SEQUENCE डाइवर्जेंट तो सीरीज भी डाइवर्जेंट। आगे डिफाइन करते हैं हम, क्योंकि आपके सिलेबस में पॉजिटिव टर्म सीरीज है, पॉजिटिव टर्म सीरीज के लिए आप कंपैरिजन टेस्ट, रेशियो टेस्ट और राबेज टेस्ट पढ़ेंगे। तो पॉजिटिव टर्म सीरीज नाम से क्लियर है, जिस सीरीज में सभी टर्म्स पॉजिटिव हो वो पॉजिटिव टर्म सीरीज कहलाती है। वही मैंने लिखा भी है यहाँ पर, a series is called positive term series if its every term is positive. यदि सीरीज की सभी टर्म पॉजिटिव है तो सीरीज हमारी पॉजिटिव टर्म सीरीज कहलाएगी, ठीक है। फिर बात करते हैं हम necessary condition for the, uh, convergence of a series, ठीक है। सीरीज के लिए नेसेसरी कंडीशन होती है जो हमेशा सेटिस्फाई होगी ही होगी, और वो कंडीशन क्या होती है? If a series is convergent, अगर सीरीज कन्वर्जेंट है तो सिंपल सी बात है उसमें एनथ पार्शियल सम की SEQUENCE कन्वर्जेंट होगी, यानी कि एस एन की लिमिट फाइनाइट आएगी, ठीक है, जो कि आपने अभी डेफिनेशन में पढ़ी है। लेकिन यहाँ पर कंडीशन ये है नेसेसरी कंडीशन कि अगर हमारी सीरीज कन्वर्जेंट है और सीरीज को हमने नाम दिया, सीरीज को हमने नाम दिया समेशन यूएन, अगर समेशन यूएन सीरीज हमारी कन्वर्जेंट है तो 100% ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है कि एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी पर अगर आपने nth टर्म की लिमिट निकाल दी सीरीज की, यूएन क्या है हमारी सीरीज की, केवल nth टर्म है, अगर आप nth टर्म की लिमिट निकालते हैं एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी पर तो ये आपकी हमेशा जीरो के बराबर आती है। ये होती है आपकी कन्वर्जेंसी की नेसेसरी कंडीशन, सीरीज की कन्वर्जेंसी की नेसेसरी कंडीशन ये हमेशा सेटिस्फाई होगी। कोई भी अगर सीरीज कन्वर्जेंट है तो वहां पर यूएन की लिमिट मतलब सीरीज की nth टर्म की लिमिट हमेशा जीरो के बराबर आएगी। लेकिन इसमें कुछ नोट में भी बातें आपको याद में रखनी है। इससे तो आपको ये पता लगा अगर सीरीज कन्वर्जेंट है तो nth टर्म की लिमिट हमेशा जीरो आती है, लेकिन ऐसा भी इसका कन्वर्स जो है वो ट्रू नहीं होता। इसका कन्वर्स क्या बनेगा, अगर आप ये कहते हैं कि limit n tending to infinity पर यूएन की लिमिट जीरो है, ठीक है, मतलब आपने केवल यूएन की लिमिट निकाली वो जीरो आ गई, तो जरूरी नहीं है सीरीज कन्वर्जेंट हो, लेकिन इसका कन्वर्स ट्रू है, नेसेसरी कंडीशन। अगर सीरीज कन्वर्जेंट है तो यूएन की लिमिट हमेशा जीरो होगी, लेकिन अगर यूएन की लिमिट जीरो है तो समेशन जो यूएन है वो मे और may not be convergent, convergent हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, मे और मे नॉट बी कन्वर्जेंट। तो इसका आपका फर्स्ट नोट होगा। दूसरा नोट इससे बहुत इजीली आप समझ ही गए होंगे कि अगर कभी आपने nth टर्म की लिमिट निकाली यूएन की और वो जीरो के बराबर ना आई तो सीरीज कभी भी कन्वर्जेंट नहीं होगी। Then summation UN can not be convergent, can not be convergent. तो सीरीज हमारी कभी भी कन्वर्जेंट नहीं होगी यदि एन टर्म की लिमिट जीरो के बराबर नहीं आती है। ये बेसिक चीजें हैं जिसका सीरीज में आगे यूज होगा, तो इसको आप समझ के चले सभी चीजों को। तो ये हमारी होती है नेसेसरी कंडीशन। सिंपल सी बात याद रखनी है, अगर सीरीज कन्वर्जेंट है तो nth टर्म की लिमिट हमेशा जीरो होती है। कुछ बेसिक चीजें जो आगे काम आएगी, geometric series and their nature. Geometric series भी आगे हमारी यूज हो जाती है, तीन चार टेस्ट जो आप पढ़ेंगे उसमें, तो उसकी डेफिनेशन भी बता देता हूँ। एन इनफाइनाइट सीरीज ये आपने जीपी इंटर में भी पढ़ी है। An infinite series summation r की पावर एन और एन वेरी करता हो आपका वन से लेकर इंफिनिटी, तो ये आपकी जीपी बनेगी, ज्योमेट्रिक सीरीज बनेगी, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। एन को वन रखो, आर की पावर वन आएगा, एन को टू रखने पर आर की पावर टू, एन को थ्री रखने पर आर की पावर थ्री, इसी तरीके से आपको ये इनफाइनाइट सीरीज मिल जाएगी। और ये हमारी एक ज्योमेट्रिक सीरीज है। और अगर यहाँ पर कॉमन रेशियो निकाले, कॉमन रेशियो यहाँ पर आएगा आर। ये एक ज्योमेट्रिक सीरीज है जिसका कॉमन रेशियो क्या है, आर होगा, और ये सीरीज हमेशा कन्वर्जेंट होगी, ठीक है, with common ratio r then it is convergent. ये हमेशा कन्वर्जेंट होगी यदि इस आर का मॉडुलस ग्रेटर देन वन हो, ठीक है। आर का मॉडुलस ग्रेटर देन वन का मतलब कि आप वहां पर आर की वैल्यू निकाले, वो माइनस वन से वन के बीच में लाई करे। इसको मैं हटा देता हूं, आप केवल यही कंडीशन समझो कि आ, ये जो सीरीज हमारी कन्वर्जेंट होगी यदि आर की वैल्यू माइनस वन से वन लाई करे। अगर इस कॉमन रेशियो आर की वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में आती है तो सीरीज होगी हमेशा हमारी कन्वर्जेंट, और ये सीरीज हमारी डाइवर्जेंट होगी यदि आर की value greater than equal to one हो जाए। मतलब अगर आर जो कॉमन रेशियो है उसकी वैल्यू वन हो जाए या वन से बड़ा हो जाए तब सीरीज हमारी होती है डाइवर्जेंट, और ये कन्वर्जेंट होती है जब हम आर की वैल्यू कॉमन रेशियो की वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इसके दो एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं। जैसे कि फर्स्ट एग्जाम्पल मैंने लिया, मैंने सीरीज बनाई यहाँ पर।
One upon two plus one upon two का square plus one upon two की power three plus dot dot dot. आप देख सकते हैं ये एक जीपी है, ज्योमेट्रिक सीरीज है, और यहाँ पर अगर कॉमन रेशियो की बात करें वो आर है, आर जिसकी वैल्यू आएगी कॉमन रेशियो, सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करेंगे तो आर की वैल्यू वन अपॉन टू आएगी। ऑब्वियसली आपको ये पता लग गया होगा कि वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में है। अगर माइनस वन और वन के बीच में है, इसका मतलब ये आपकी जो सीरीज है ये कन्वर्जेंट होगी। ये कैसी सीरीज होगी? ये कन्वर्जेंट सीरीज होगी। तो आप इसको यूज कर सकते हैं काफी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, ठीक है, ये फंडा आप लगा सकते हो। केवल कॉमन रेशियो से ही आप बता सकते हो कि वो सीरीज कन्वर्जेंट होगी या नहीं होगी। तो ये सीरीज हमारी कन्वर्जेंट होगी क्योंकि कॉमन रेशियो यहाँ पर जो है आपका वो माइनस वन और वन के बीच में है। दूसरी सीरीज मैंने यहाँ पर बनाई three upon two plus three upon two की power two plus three upon two की power three plus dot dot dot. ये भी एक हमारी जीपी है, ज्योमेट्रिक सीरीज है। तो यहाँ पर अगर कॉमन रेशियो आप निकालेंगे तो वो होगी थ्री बाई टू, और थ्री बाई टू आप जानते हैं वन से बड़ा होता है, और ऊपर मैंने बताया यदि आर की वैल्यू कॉमन रेशियो की वैल्यू वन से बड़ा हो जाएगा तो सीरीज होगी आपकी डाइवर्जेंट। इसका मतलब ये कैसी सीरीज है? ये जो आपकी ज्योमेट्रिक सीरीज है ये डाइवर्जेंट सीरीज है, ये होगी आपकी डाइवर्जेंट सीरीज। तो इस तरीके से अगर कहीं पे ज्योमेट्रिक सीरीज का कॉन्सेप्ट आएगा तो आर की वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में है तो कन्वर्जेंट, अगर आर की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो डाइवर्जेंट। फिर आगे चलते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है ये हमारा पी सीरीज और hyper harmonic series. P series और हाइपर हार्मोनिक सीरीज जो कि कंपैरिजन टेस्ट के हर क्वेश्चन में यूज होनी है, ठीक है। पहले हम पी सीरीज को डिफाइन कर लेते हैं। एन इनफाइनाइट सीरीज, एक इनफाइनाइट सीरीज मैंने डिफाइन की जो है समेशन वन अपॉन एन की पावर पी। ये सीरीज है हमारी समेशन वन अपॉन एन की पावर पी, और आप जानती है समेशन वन से स्टार्ट होकर के इन्फिनिटी तक जाता है। तो यहाँ पर हमने एन को वन रखा तो वन अपॉन वन की पावर पी बनेगा, एन को टू रखा सेकंड टर्म बनाई तो वन अपॉन टू की पावर पी बनेगा, ऐसी वन अपॉन थ्री की power P, one upon four की पावर पी, और प्लस डॉट डॉट कहीं पे इसकी एंथ टर्म बनेगी और plus dot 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 infinite तक ये जाएगा। तो ये जो सीरीज मैंने डिफाइन की है इस पी की वजह से, क्योंकि आप देख सकते हैं कि डिनोमिनेटर में हर हर टर्म्स की पावर पी है, इस पी पावर की वजह से इसको हम पी सीरीज कहते हैं या इसको हम हाइपर हार्मोनिक सीरीज भी कहते हैं। बात करते हैं इसके वन स्टेप टेस्ट की, जो कि काफी यूज होना है कंपैरिजन टेस्ट में। ये जो पी सीरीज हमने डिफाइन की है इट इज कन्वर्जेंट, ये हमारी कन्वर्जेंट होती है हमेशा यदि इस पी की वैल्यू, ये पी की वैल्यू वन से बड़ी हो जाए। अगर पी की वैल्यू वन से बड़ी आती है तो पी सीरीज होती है हमेशा कन्वर्जेंट, और ये सीरीज हमारी डाइवर्जेंट होगी यदि पी की वैल्यू आ जाए less than equal to one. यदि इस पी की वैल्यू, पी की वैल्यू को आप निकालें और ये less than equal to one आए तब सीरीज हमारी होती है डाइवर्जेंट। तो ये हमारी पी सीरीज है, इसको हम आगे यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैंने वन लिया।
एग्जाम्पल वन को मैंने कंसीडर किया, समेशन वन अपॉन एन की पावर थ्री बाई टू, ये सीरीज है, ये एक पी सीरीज है, ये हमारी एक पी सीरीज बनेगी, इज ए पी सीरीज, और ये एक पी सीरीज है जहां पर पी की वैल्यू की बात करें, पी की वैल्यू मतलब जो एन की पावर में है, जो एन की पावर में होता है वो पी की वैल्यू निकलती है वहां से। तो एन की पावर में थ्री बाई टू है, यानी कि पी की वैल्यू यहाँ पर थ्री बाई टू है, और थ्री बाई टू होता है वन से बड़ा, थ्री बाई टू होता है वन से बड़ा, और वन से बड़ा होने पर पी सीरीज होती है कन्वर्जेंट। इसका मतलब ये जो आपको सीरीज गिवन है, ठीक है, इस टेस्ट से आप इसको लिख सकते हो कि ये हमारी कन्वर्जेंट सीरीज है। ये हमारी कैसी सीरीज होगी, कन्वर्जेंट सीरीज होगी by using P series test. On the other hand दूसरा एग्जांपल मैंने लिया, दूसरा एग्जांपल मैंने लिया समेशन वन अपॉन एन की पावर वन बाई टू, ठीक है, ये भी एक पी सीरीज है, ये भी हमारी एक पी सीरीज है, और यहाँ पर भी अगर पी की वैल्यू की बात करें, पी की वैल्यू होती है जो एन की पावर में होता है, एन की पावर में यहाँ पर वन अपॉन टू है और वन अपॉन टू होता है वन से छोटा, ठीक है। और मैंने आपको यहाँ पर ऊपर बताया अगर पी की value less than equal to one आती है तो सीरीज होती है डाइवर्जेंट। इसका मतलब ये जो सीरीज है by the P series test, ये हमारी डाइवर्जेंट सीरीज होगी, this will be divergent series. तो इस तरीके से आप पी सीरीज टेस्ट को लगा सकते हैं अपने क्वेश्चंस में, और कंपैरिजन टेस्ट में हम इसको यूज करेंगे। अब अब आते हैं आपके इंपोर्टेंट टेस्ट की तरफ, जहां से लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं। तीन टेस्ट है, कंपैरिजन, रेशियो, डिलम्बर्ट रेशियो, या फिर लास्ट में आता है राबेज टेस्ट। ये तीन चार टेस्ट हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला टेस्ट है comparison test. Comparison test, ratio test और राबेज टेस्ट सारे पॉजिटिव टर्म सीरीज के ही लग, लिए लगते हैं। तो comparison test for the positive term series, जिसमें सभी टर्म पॉजिटिव हो उसी में टेस्ट लगते हैं। तो कंपैरिजन टेस्ट क्या होता है? कंपैरिजन टेस्ट आपको ये कहता है अगर समेशन यूएन और समेशन वीएन दो पॉजिटिव टर्म सीरीज हमारे पास हो और इस प्रकार से हो सच that कि आप वहां पर लिमिट निकाल दे, लिमिट निकाल ले यूएन की अपॉन में वीएन की, मतलब यूएन को यूएन निकलेगा यहां से nth term, VN निकलेगा यहां से nth term, दोनों को डिवाइड करना है और डिवाइड करके आपको लिमिट निकालनी है। और ये लिमिट मान ली मैंने एल के बराबर आ गई, ये जो लिमिट है किसके बराबर मानी मैंने, एल के बराबर मानी। ये लिमिट एक तो जीरो के बराबर नहीं आनी चाहिए, मतलब जो भी एल की वैल्यू होगी वो जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए, साथ ही साथ में कोई फाइनाइट वैल्यू आनी चाहिए, ठीक है। तो जो भी लिमिट आएगी वो जीरो के बराबर ना हो, साथ ही साथ में कैसी वैल्यू आए, फाइनाइट वैल्यू आए। तो कंपैरिजन टेस्ट ये कहता है कि समेशन यूएन और समेशन वीएन का बिहेवियर एक जैसा होगा, ठीक है, दोनों एक साथ कन्वर्ज करेगी या दोनों एक साथ डाइवर्ज करेगी। मतलब अगर वीएन, अगर वीएन कन्वर्जेंट है तो यूएन भी कन्वर्जेंट होगी, अगर वीएन डाइवर्जेंट है तो वी, यूएन भी हमारी डाइवर्जेंट होगी। मतलब सारा का सारा बिहेवियर यूएन का वीएन के जैसा होगा। और वीएन को बनाएँगे हम पी सीरीज, जो कि जस्ट अभी पढ़ाई है। वीएन को हम ऐसी सीरीज बनाएँगे जिससे कि हम आंसर देखते ही बता दें पी की वैल्यू अगर ये है ग्रेटर देन वन तो convergent, less than equal to one पर डाइवर्जेंट। तो हम वीएन को हमेशा पी सीरीज बनाते हैं, ये हमेशा ध्यान रखिएगा, तभी हम कंपैरिजन टेस्ट में बहुत इजीली बता सकते हैं समेशन वीएन की हेल्प से कि यूएन कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। तो हमें करना क्या होता है कंपैरिजन टेस्ट में, यूएन अपॉन वीएन की लिमिट निकालनी है, वो नॉन जीरो फाइनाइट होनी चाहिए, तब हम कह देंगे कि दोनों का बिहेवियर एक जैसा होगा, दोनों एक साथ कन्वर्ज या डाइवर्ज करेगी। इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट बात जो आप बताने वाला हूँ, when to apply comparison test, इसको कब अप्लाई कर सकते हैं बहुत ध्यान से समझना, क्योंकि जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना, स्टूडेंट उसको देख करके यही नहीं बता पाता कि इसमें कौन सा टेस्ट लगेगा। पहली बात तो आपको प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करनी है, तभी आप समझ पाएँगे कि कौन सा टेस्ट कब लगना है। अगर आप सोचते हैं कि डायरेक्ट मेथड को पढ़ के आप क्वेश्चन कर दे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपको मेथड्स के क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा लगाने होंगे, तब आपको पहचान होनी शुरू होगी कि इसमें रेशियो टेस्ट लगना है, इसमें कंपेरिजन टेस्ट लगना है, इसमें राबेज टेस्ट लगना है। ठीक है, तो इसकी कंडीशन क्या है, ठीक है, इसकी कंडीशन ये है कि जो आपका यूएन होगा वो आपका F N upon G N की फॉर्म में आए, और ये दोनों के दोनों पोलिनोमियल होने चाहिए। ये दोनों क्या होने चाहिए हमारे, पोलिनोमियल होने चाहिए, या एन में कोई भी एक्सप्रेशन होने चाहिए, एन में कोई भी एक्सप्रेशन जिसमें हम इजीली एन को ऊपर नीचे से कॉमन निकाल लें। ठीक है, मतलब एक बात ध्यान रखना कि जो F N upon G N आपके फंक्शन होंगे इसमें से एन ऊपर नीचे से इजीली कॉमन आना चाहिए। ये मैं लिख देता हूं यहाँ पर, ठीक है, so that, so that n can be taken common, n can be taken common from numerator and denominator. ठीक है, मतलब इस तरीके से पोलिनोमियल या n में एक्सप्रेशन होने चाहिए कि n को आप न्यूमिनेटर से भी और n को आप डिनोमिनेटर से भी कॉमन ले लें, ये मेन बात है। अगर ये कंडीशन फुलफिल हो जाती है तो कंपैरिजन टेस्ट इजीली लगेगा। बस सिंपली आपको यही ध्यान रखना है कि n ऊपर नीचे से इजीली कॉमन आ जाए तो कंपैरिजन टेस्ट लग जाता है। दूसरा केस, ठीक है, कंपैरिजन टेस्ट के क्वेश्चन में कभी भी x नहीं आता है। अगर x question में आ गया तो आप कंपैरिजन टेस्ट नहीं लगा सकते, ठीक है ना। If x is not present, if x is not present in the series, अगर x series में प्रेजेंट नहीं है तब भी आप कंपैरिजन टेस्ट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। तो कंडीशन तो ऊपर वाली मेन होती है कि जो भी आपका यूएन बने वो पोलिनोमियल फॉर्म में एक्सप्रेशन हो या आ, कोई भी एक्सप्रेशन हो जिसमें आप एन को ऊपर नीचे से कॉमन ले सके तो कंपैरिजन टेस्ट लग जाता है। चलिए एग्जांपल से जानते हैं।
एग्जाम्पल में लेता हूं test the convergence of the series. सबसे पहली बात, इसमें x नहीं है, इसका मतलब हम कंपैरिजन के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन कंपैरिजन को निकालने के लिए इस सीरीज की nth term जो है वो मुझे फाइंड करनी होगी, ठीक है ना। तो पहले मैं क्या करूंगा, सॉल्यूशन में जो भी सीरीज आपको गिवन है इसको मैं लेट कर लूंगा समेशन यूएन के बराबर। तो इस सीरीज को मैंने समेशन यूएन के बराबर लेट किया। अगर ये सीरीज हमारी समेशन यूएन सीरीज है तो उसमें हमें nth term निकालनी है, देन तब हमें फाइंड करनी है यहाँ पर nth term इस सीरीज की। इस सीरीज की nth term find करने के लिए आपको सीरीज की जो नेचर है वो फाइंड करनी होगी, है ना। सिंपल सी बात है, फ्रैक्शन फॉर्म में हर टर्म में, यानी कि न्यूमिनेटर में भी कुछ है, डिनोमिनेटर में भी कुछ है, तो nth term में भी सेम आएगा। अब आपको ऊपर न्यूमिनेटर का बिहेवियर देखना है। न्यूमिनेटर को अगर देखें तो सीरीज बनेगी, पहली टर्म में वन है न्यूमिनेटर में, दूसरी टर्म में थ्री है, तीसरी टर्म में फाइव है, तो ये आपकी वन थ्री फाइव सीरीज बन जाएगी। और वन थ्री फाइव एक एपी है जिसका कॉमन डिफरेंस टू होगा, तो इंटर वाले फॉर्मूले से आप nth term find कर सकते हैं। इंटर का फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, a plus n minus one into d. A होता है आपका फर्स्ट टर्म, ठीक है, n minus one as it is रहता है, और d होता है कॉमन रेशियो। तो इससे आप एन टर्म निकाल सकते हैं। ए की वैल्यू यहाँ पर है वन, ठीक है, plus n minus one, d की वैल्यू है थ्री माइनस वन टू, इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे one plus two n minus one, और आफ्टर सॉल्विंग इसको आपको मिलेगा two n, sorry two n minus two आएगा, two n minus one, two के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एन माइनस टू आएगा, ये टू एन माइनस वन मिलेगा। यानी कि जो ऊपर की आपकी सीरीज है उसकी nth term हमें मिली टू एन माइनस वन। तो ये टू एन माइनस वन हमारी ऊपर का बिहेवियर के हिसाब से हमने nth term बनाई। अब नीचे देखा जाए तो तीन तीन टर्म मल्टीप्लाई में चल रही है, पहली है वन टू थ्री, फिर है टू थ्री फोर, फिर है थ्री फोर फाइव। तीन तीन टर्म साथ में चलने का मतलब है तीन सीरीज एक साथ चलेगी। अब सीरीज कौन कौन सी बनेगी, पहली सीरीज, पहली सीरीज को मैं अंडरलाइन करता हूं, पहली सीरीज को मैं अंडरलाइन करता हूं इस कलर से। ये वन पहली टर्म, ये टू, ये थ्री, इससे आपको पहली सीरीज मिलेगी, यानी कि one two three, one two three का nवा term a plus n minus one into d, solve करके एन आएगा, यानी कि जो पहली सीरीज है उसकी nth term हमारी हो जाएगी एन, इसकी nth term हमारी होगी एन। फिर दूसरी सीरीज आपकी बनेगी इस टू को लेकर के, इस थ्री को लेकर के, इस फोर को लेकर के, तो two three four, two three four का nवा term a plus n minus one into d, वही एपी बनेगी, है ना। ए की वैल्यू यहाँ पर टू है, डी की वैल्यू यहाँ पर है थ्री माइनस टू यानी कि वन, तो वन रख दूंगा मैं यहाँ पर, तो two plus n minus one मिलेगा और इसको सिंप्लीफाई करके एन प्लस वन आएगा, यानी कि जो हमारी दूसरी सीरीज है वो बन जाएगी एन प्लस वन।
तीसरी सीरीज़ तीसरी सीरीज़ बनेगी थर्ड टर्म से। थ्री फोर फाइव तो थ्री फोर फाइव एक एपी है, इसका भी एन टर्म निकाल देंगे। A plus n minus one into d after solving इसको मिलेगा एन प्लस टू तो यहाँ पर हम रख देंगे एन प्लस टू तो जैसा हमारा सीरीज़ का बिहेवियर है, उसी के हिसाब से हमें एन टर्म को फाइंड करना होता है। तो यहाँ पर मैंने उसी के हिसाब से एन टर्म को फाइंड किया। ठीक है, पहली पहली टर्म से पहली सीरीज़ बनी, दूसरी दूसरी टर्म से दूसरी सीरीज़ बनी, तीसरी तीसरी टर्म से तीसरी सीरीज़ बनेगी और तीनों में एपी का फॉर्मूला लगा के आप फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, अब आपको ये क्रॉस चेक करना है कि जो हमारी एंथ टर्म है, क्या ये सही है? उसके लिए आप इसमें एन को वन रखो। अगर एन को वन रखते हैं, ऊपर से मिलेगा वन, नीचे से मिलेगा वन, टू, थ्री, यानी कि पहली टर्म आ जाएगी, यानी कि हमारी ये हमारी एन टर्म सही है। एन को टू रखने पर आएगी दूसरी टर्म, आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। एन को थ्री रखने पर आएगी तीसरी टर्म, आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। इसका मतलब अगर एन की वैल्यू वन टू थ्री फोर रखने पर वही सीरीज़ बन जाए तो आपने एन टर्म सही निकाली है। ठीक है, अब हमारा ये यूएन हो जाएगा। अब इस यूएन पे हमें काम करना है। ठीक है, इस यूएन पे हमें काम करना है, हमें देखना है क्या इसमें हम कंपैरिजन टेस्ट लगा पाएँगे। और उसके लिए मैंने आपको बताया था कि यदि हम ऊपर नीचे से यूएन में से एन को इजीली कॉमन ले ले या पॉलिनोमियल फॉर्म में वो है तो हम वहाँ पर कंपैरिजन टेस्ट लगा सकते हैं। बहुत इजीली आप देख सकते हैं कि ऊपर से भी एन कॉमन आ जाएगा, वहाँ से मिलेगा आपको two minus one upon n और नीचे से भी तीन एन कॉमन आएँगे। एक एन ऑलरेडी है, एक एन यहाँ से, एक एन यहाँ से, तो एन की पावर थ्री हो जाएगा बाहर और यहाँ से मिलेगा आपको one plus one upon n और one plus two upon n. ठीक है, और अगर एन को एन क्यूब से हम डिवाइड लगा दे तो यहाँ पर आपको सॉल्व करके मिलेगा एन को एन क्यूब से डिवाइड लगाने पर वन अपॉन एन स्क्वायर मिलेगा सॉल्व करके, जो कि मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ। तो एन को हमने ऊपर से भी कॉमन ले लिया इजीली, हमने नीचे से भी कॉमन लिया। ठीक है, तो ये हमारा वी एन हो जाता है। ये जो भी कॉमन लेकर के बनता है, वैसे तो वीएन का दूसरा भी मेथड होता है, लेकिन मैं आपको ऐसा मेथड बताऊँगा कि लिमिट भी डायरेक्टली निकाल सके। और लिमिट अगर आप यहाँ पर इस फॉर्म से निकालेंगे तो कभी भी इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म नहीं बनेगी आपकी। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ आगे। तो ये जो हमने पी सीरीज़ की फॉर्म में बाहर लिया है, वन अपॉन एन की पावर पी की फॉर्म बनती है। मैंने आपको पी सीरीज़ बताया था वन अपॉन एन की पावर पी की फॉर्म में, तो हमेशा V N one upon n की पावर पी की फॉर्म में ही मानना है। तो ये जो सीरीज़ है, जो मैंने वन अपॉन एन स्क्वायर यहाँ पे कॉमन लिया है, इसी को हम वी एन मानेंगे। वी एन हर क्वेश्चन में अपने आप ही लेट करना है पी सीरीज़ की फॉर्म। तो मैंने यहाँ पर लेट कर लिया कि जो summation U N summation V N है वो summation one upon n square है। मतलब मतलब हमने यहाँ पर वी एन को लेट कर लिया कि वन अपॉन एन स्क्वायर है।
ये आपको अपने आप लेट करना होता है। कॉमन लेने पर जो पी सीरीज की फॉर्म में बनता है वही हमारा वी एन होता है। अब कंपैरिजन टेस्ट लगाने के लिए हमें दोनों की लिमिट निकालनी होगी, ठीक है। Limit n tending to infinity u n upon v n find करना होगा। Limit n tending to infinity u n की वैल्यू रख दो, यू एन की वैल्यू है वन अपॉन एन स्क्वायर, ठीक है, two minus one upon n, और यहाँ से मिलेगा one plus one upon n, और यहाँ से मिलेगा one plus two upon n, और डिवाइड में वी एन की value one upon n square, ये पूरा पूरा इससे कट जाएगा। अगर आप इस मेथड से जाते कॉमन लेने वाले मेथड से तो बहुत इजीली ये कट जाएगा और इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म कभी नहीं बनेगी। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे। Limit n tending to infinity ऊपर से मिला two minus one upon n, नीचे से मिला one plus one upon n और one plus two upon n, ठीक है। इसमें एन को इन्फिनिटी रखेंगे, एन को इन्फिनिटी रखने पर आपको पता है कि समथिंग अपॉन इन्फिनिटी हमेशा जीरो बनता है, तो वन अपॉन में इन्फिनिटी आएगा जो जिसकी वैल्यू जीरो होगी। यहाँ पर भी वन अपॉन में इन्फिनिटी आएगा जिसकी वैल्यू जीरो होगी, यहाँ पर भी टू अपॉन में इन्फिनिटी आएगा जिसकी वैल्यू जीरो होगी। इसको सिंप्लीफाई करके आपको टू मिलेगा और टू ना तो जीरो के बराबर है, साथ ही साथ में एक फाइनाइट नंबर है। और कंपैरिजन टेस्ट की कंडीशन यही कहती है कि u n upon v n की जो भी लिमिट आए ना तो वो जीरो के बराबर आए और ना ही वो, वो साथ ही साथ में फाइनाइट नंबर भी होना चाहिए। तो ये जीरो के बराबर नहीं है, फाइनाइट नंबर है, इसका मतलब कंपैरिजन टेस्ट यहाँ पर लग जाएगा। तो कंपैरिजन टेस्ट ये कहता है कि यू एन और वी एन का बिहेवियर एक जैसा होगा। Then by comparison test, short में लिखता हूं, summation u n and summation v n converge और डाइवर्ज टुगेदर, कन्वर्ज और डाइवर्ज टुगेदर, ठीक है। तो दोनों का बिहेवियर एक जैसा होगा, दोनों एक साथ कन्वर्ज और डाइवर्ज करेगी। अब सारा खेल डिपेंड करता है वी एन सीरीज पर, ठीक है। अब वी एन को तो हमने ऐसी सीरीज बनाया, आप इजीली बता देंगे कन्वर्जेंट है कि नहीं है, ठीक है। हेयर, हेयर जो समेशन वी एन है, समेशन वी एन का मतलब समेशन जो वी एन हमने माना था वन अपॉन एन स्क्वायर, ये एक पी सीरीज बनेगी, is a P series, ये हमारी एक पी सीरीज है। और यहाँ पर अगर पी की वैल्यू की बात करें, पी की वैल्यू है यहाँ पर टू और टू होता है वन से बड़ा, और मैंने पी सीरीज में आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि अगर पी की वैल्यू वन से बड़ी आती है तो सीरीज कन्वर्जेंट होगी। इससे ये शो होता है कि जो समेशन वी एन है वो कन्वर्जेंट सीरीज है by using the P series test. अगर समेशन वी एन कन्वर्जेंट है तो कंपैरिजन टेस्ट ये कहता है कि जो समेशन यू एन है वो भी हमारी कन्वर्जेंट सीरीज होगी, ठीक है। तो हमने कंपैरिजन टेस्ट से बहुत इजीली बता दिया कि समेशन यू एन भी हमारी कन्वर्जेंट सीरीज होगी। तो इस तरीके से आप कंपैरिजन टेस्ट के एग्जांपल्स लगा सकते हैं।
आगे चलते हैं, दूसरा टेस्ट होता है हमारा रेशियो टेस्ट। सभी क्वेश्चन में कंपैरिजन टेस्ट नहीं लगता है। अगर क्वेश्चन में एक्स आ गया या क्वेश्चन में फैक्टोरियल आ गया तो कभी भी हम रेशियो कंपैरिजन टेस्ट को नहीं लगा पाते। उसके लिए रेशियो टेस्ट और डिलम्बर्ट रेशियो टेस्ट बनाए, ठीक है। रेशियो टेस्ट की बात करें, डिलम्बर्ट रेशियो टेस्ट की बात करें, दोनों के दोनों ही आपके पॉजिटिव टर्म सीरीज के लिए लगते हैं। इसकी डेफिनेशन समझ लेते हैं कि अगर समेशन यूएन हमारी पॉजिटिव टर्म सीरीज हो और इस तरह से पॉजिटिव टर्म सीरीज हो कि वहां पे आप लिमिट निकाले, वहां पे आप क्या करें, लिमिट निकाले n tending to infinity u n plus one upon u n की, और ये लिमिट एल के बराबर आ जाए। आप क्या करें, लिमिट निकाले u n plus one upon u n की, मतलब एन टर्म और एन प्लस वन भी टर्म का रेशियो निकालना है। रेशियो निकालना है, इसीलिए हम इस, इस टेस्ट को कहते हैं ratio test. U n plus one को और यू एन को डिवाइड करना है, रेशियो निकालना है, इसीलिए इस टेस्ट का नाम है रेशियो टेस्ट। तो हम क्या करेंगे, इनको रेशियो निकाल करके उसकी लिमिट निकालेंगे। हमने उसको नाम दिया एल का, कि हमारी लिमिट एल आएगी। तो इस एल पर ही पूरी सीरीज का नेचर डिपेंड करता है, ठीक है। समेशन यूएन जो सीरीज है वो कन्वर्जेंट होगी यदि इस एल की, यदि ये एल की वैल्यू लेस देन वन हो जाए। अगर एल की वैल्यू लेस देन वन है तो सीरीज होगी कन्वर्जेंट, और अगर ये एल की वैल्यू ग्रेटर देन वन आ जाती है तो सीरीज होगी डाइवर्जेंट, और ये हमारा जो रेशियो टेस्ट है ये फेल हो जाता है यदि लिमिट वन आ जाए, ठीक है। मतलब ये रेशियो टेस्ट फेल हो जाएगा यदि एल की वैल्यू वन के बराबर हो जाए। तो ये आपको डेफिनेशन याद रखनी है, तभी आप एग्जाम्पल में लगा पाएंगे। एल की वैल्यू लेस देन वन पर, ठीक है, सीरीज होती है कन्वर्जेंट। एल की वैल्यू ग्रेटर देन वन पर सीरीज होगी डाइवर्जेंट, और एल की वैल्यू इक्वल वन पर रेशियो टेस्ट हो जाता है फेल। जब रेशियो टेस्ट फेल होगा तो आपको या तो कंपेरिजन जो मैंने सिखाया वो लगाना होगा, या फिर आपको जो आगे बताऊंगा मैं राबेज टेस्ट वो लगाना होगा। रेशियो टेस्ट के फेल होने पर आपको वे दो टेस्ट यूज करने हैं। वैसे रेशियो टेस्ट के फेल होने पर कई सारे टेस्ट अप्लाई होते हैं, लॉगरिथमिक, कोची कंडेंसर, बहुत सारे टेस्ट होते हैं, लेकिन आपके सिलेबस में केवल कंपेरिजन और राबेज है तो दोनों पर ही बात करूंगा मैं, ठीक है। जहां पर रेशियो टेस्ट फेल होगा या तो कंपेरिजन से होना है या फिर वो राबेज से होना है। अब बात करते हैं कि इस, इसको कब अप्लाई करना है, ठीक है। इसको तब अप्लाई करना है यदि जैसे कंपैरिजन में आप एन को ऊपर से कॉमन ले लो, एन को नीचे से कॉमन ले लो, इजीली कॉमन आ गया तो आपने कंपैरिजन टेस्ट लगा दिया। लेकिन अगर कॉमन ना ले सके या फिर कंपैरिजन टेस्ट आपने लगा दिया लेकिन वहां पे लिमिट जीरो आ जाए, तो उस केस में हमें किसी दूसरे टेस्ट के बारे में सोचना होता है। वो सिंपल ये टेस्ट होता है, ठीक है। इसमें कंडीशन मैं बता देता हूं, अगर क्वेश्चन में फैक्टोरियल है, if factorial is present in the series, तब आपको ये रेशियो टेस्ट लगाना है। अगर क्वेश्चन में एक्स है, डायरेक्टली आपको रेशियो टेस्ट पर आ जाना है, क्योंकि कंपैरिजन टेस्ट एक्स वाले क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेगा। अगर क्वेश्चन में एक्स प्रेजेंट है तो डायरेक्टली आपको कहां पर आना है, रेशियो टेस्ट पर आना है। If comparison test not applicable, अगर कंपैरिजन टेस्ट एप्लीकेबल नहीं हो पाता तब भी आपको रेशियो टेस्ट पर आना है, मतलब एन को ऊपर नीचे से कॉमन ना ले पाए तब भी हमें रेशियो टेस्ट पर आना होता है, ठीक है। एन को ऊपर नीचे से कॉमन मतलब जैसे कि आपको दिया है टू की पावर एन अपॉन थ्री की पावर एन प्लस टू, इसमें हम एन ऊपर नीचे से कॉमन नहीं ले सकते, ठीक है, तो इसमें हम कंपैरिजन टेस्ट लगा ही नहीं सकते, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, ये जो मैंने टेस्ट पढ़ाया रेशियो टेस्ट वो लगाना होगा। अगर क्वेश्चन में एक्स आता है तब भी आपको रेशियो टेस्ट लगाना होगा, अगर फैक्टोरियल आता है तब भी आपको ये रेशियो टेस्ट अप्लाई करना होगा। एक एग्जांपल से देख लेते हैं, test the convergence of the series. इस सीरीज के लिए हमें कन्वर्जेंसी चेक करनी है कि सीरीज कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। तो सबसे पहला काम, जो भी सीरीज आपको गिवन है, जो भी सीरीज हमें गिवन है उसको हम लेकर के चलेंगे और समेशन यूएन के बराबर उसको लेट कर लेते हैं। तो मैंने सॉल्यूशन में, मैंने सॉल्यूशन में लेट किया, लेट समेशन यूएन, जो भी सीरीज आपको दी है उसको समेशन यूएन के बराबर मैंने लेट किया। अगर ये समेशन यूएन है तो मुझे पहले यहाँ पर nth term find करनी होगी जिसपे सारा काम होना है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो न्यूमिनेटर में x की पावर्स है और x की पावर कैसी है, टू, x की पावर फोर, मतलब x की इवन पावर्स है। तो क्या हम इस वन को भी x की इवन पावर में लिख सकते हैं? यस, लिख सकते हैं। वो होगी x की पावर जीरो, जिसको मैं डायरेक्टली लिख देता हूं। इसको मैंने लिख दिया x की पावर जीरो, पहली टर्म में जो वन था इसको x की पावर जीरो लिख दिया पैटर्न बनाने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर हम un फाइंड कर सकते हैं, हेयर un। Un को फाइंड करने के लिए न्यूमिनेटर्स का पैटर्न देखना होगा कि पैटर्न कैसा बनेगा। आप देख सकते हैं कि पहली टर्म में x की पावर जीरो है, दूसरी टर्म में x की पावर टू है ऊपर, तीसरी टर्म में x की पावर फोर है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर भी जो भी आएगा वो x की पावर में ही आना है, ठीक है। अब फिर ऊपर पैटर्न कहीं का बनेगा, ऊपर बना जीरो, पावर में टू, पावर में फोर, तो जीरो टू फोर एक एपी है। एपी का कॉन्सेप्ट इसमें लगा दो, a plus n minus one into d, ये फॉर्मूला लग जाएगा एपी की एन टर्म फाइंड करने के लिए, और इसको सॉल्व करके आएगा टू एन माइनस टू, जो कि मैं एक्स की पावर में लिख दूंगा, टू एन माइनस टू, x की पावर में टू एन माइनस टू लिख देंगे। फिर डिवाइड वाला पैटर्न देखते हैं। डिवाइड में देखा जाए तो टू है अंडर रूट से पहले, फिर अंडर रूट से पहले यहाँ पर थ्री है, फिर अंडर रूट से पहले फोर है, तो टू थ्री फोर भी एक एपी बनेगी। इसका भी एन टर्म निकाल लेंगे, a plus n minus one into d, यानी कि three minus two into one, solve करके मिलेगा आपको two plus n minus one, जिसको सॉल्व करके एन प्लस वन आ जाएगा।
अब रूट के अंदर जो है उसका पैटर्न देखो। रूट के अंदर पहली टर्म में रूट वन, दूसरी टर्म में रूट टू, तीसरी टर्म में रूट थ्री, तो इसका तो सीधा सीधा है कि nth term में रूट एन हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारी इस सीरीज के लिए nth term बन जाएगी। क्रॉस चेक आप कर सकते हैं कि हमने सही बनाया नहीं। X को वन रखो, x को वन रखने पर अगर पहली टर्म आती है तो आपने सही बनाया है, x को टू रखने पर अगर दूसरी टर्म आती है तो आपका सही है, x को थ्री रखने पर अगर तीसरी टर्म आती है तो आपने सही बनाया है। ये क्रॉस चेक करने का तरीका है, ठीक है, क्योंकि अगर nth term आपकी गलत हो जाएगी तो क्वेश्चन करना बेकार है। क्वेश्चन आप तभी कर पाएंगे यदि nth term आपको अच्छे से बनानी आती है, ठीक है। मैं काफी स्टूडेंट्स को देखता हूं कि nth term नहीं बना पाते, तो ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें। तो ये हमारी nth term बनने के बाद सिंपल सी बात है, क्वेश्चन में हमारा x है तो उसका मतलब कंपैरिजन टेस्ट तो लगेगा ही नहीं। फिर हमें यहाँ पर रेशियो टेस्ट पर आना होगा। रेशियो टेस्ट हमें कहता है कि पहले आप n को n plus one रख के u n plus one निकालो। तो n को n plus one रख लेते हैं, n को n plus one रखा रखी, इसको इक्वेशन वन कह देता हूँ। n को n plus one रखना है तो ऊपर से मिलेगा x की power two n plus one minus two, ठीक है, और नीचे से मिलेगा n को n plus one रखने पर n plus one plus one और अंडर रूट में n plus one, तो ये मिलेगा n को n plus one रखने पर। और इसको अगर ऊपर सॉल्व करें तो ये टू से टू कट जाएगा, x की पावर टू एन बनेगा और नीचे आपको मिलेगा ये n plus two, n को n plus one रखने पर, और ये होगा under root n plus one. तो हमने क्या किया, यू एन से n को n plus one रखे, u n plus one निकाला। अब दोनों को डिवाइड करना है, रेशियो निकालना है इनका, रेशियो टेस्ट लगाने के लिए u n plus one को यू एन से डिवाइड करेंगे तो u n plus one की वैल्यू है x की पावर टू एन और ये है आपका n plus two और ये है under root n plus one. Divide करेंगे यू एन से, तो यू एन से जब डिवाइड करोगे तो ये डिवाइड में आएगा सारा, लेकिन अगर इसको आप उल्टा करके लिखोगे तो ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा। उल्टा करके ऊपर लिख देंगे, रिवर्स करके लिख देंगे, n plus one root n तो ऊपर हो जाएगा और नीचे हो जाएगा x की power two n minus two. Minus two को मैं x की पावर माइनस टू अलग भी लिख सकता हूं ताकि हमारा इजीली कट जाए, ठीक है। तो डिवाइड करने पे नीचे आता, लेकिन मैंने इसको ऊपर ले जाके लिखा है मल्टीप्लाई में। ऐसा करने से क्या होगा, कुछ टर्म्स कट जाएगी। क्या क्या कटेगा हमारा यहाँ पर भाई, यहाँ पर x की पावर टू एन से x की पावर टू एन कट जाएगा, x की पावर टू एन से x की पावर टू एन कटने पर बाकी जो बचेगा उसको देख लेते हैं। इससे आपको मिला u n plus one upon u n, ठीक है। यहां से आपको मिलेगा n plus one ऊपर से रूट एन और ऐसे ही n plus two नीचे से और under root n plus one, और ये x की पावर माइनस टू ऊपर जाके एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने u n plus one और यू एन को डिवाइड करके रेशियो निकाल दिया, ठीक है। अगर आप इसकी लिमिट निकालते हैं।
देयरफॉर इसकी लिमिट निकालते हैं एन टेंडिंग टू इंफिनिटी पर, तो ये मिलेगा आपको limit n tending to infinity पर n plus one root n और n plus two root n plus one और इनटू में आएगा एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, एन को इन्फिनिटी रखेंगे तो ऊपर एन को इन्फिनिटी रखने पर इन्फिनिटी आएगा, नीचे भी एन को इन्फिनिटी रखने पर इन्फिनिटी आएगा, तो ये इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म बनेगी। ठीक है, और जब भी आपको SEQUENCE SERIES में इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म दिखे तो ऊपर नीचे से एन को कॉमन लेकर के काट दो, कोशिश करो एन डिवाइड में आ जाए। एन डिवाइड में आएगा तो समथिंग अपॉन डिवाइड में अगर एन है तो समथिंग अपॉन इन्फिनिटी जीरो हो जाता है। ठीक है, तो सेम तरीके से हम कॉन्सेप्ट लगा लेते हैं, एन को ऊपर नीचे से कॉमन लेके सिंप्लीफाई करेंगे। एन अगर ऊपर नीचे से कॉमन ले, एन अगर ऊपर नीचे से कॉमन ले तो इससे आपको मिलेगा limit n tending to infinity, n यहां से कॉमन लिया तो one plus one upon n हो जाएगा। ठीक है, और ये हो जाएगा आपका एन कॉमन लेने पर एन रूट एन। ठीक है, यहां से भी एन कॉमन लिया तो ये one plus two upon n हो जाएगा, यहां से भी एन कॉमन लिया तो एन रूट एन बनेगा और ये रूट के अंदर बचेगा one plus one upon n. एक बात ध्यान रखना, अगर अंडर रूट के अंदर से एन को कॉमन लोगे तो अपने साथ रूट लेकर के आएगा, यहां से एन सिंपल आएगा, ऐसा करने से पूरा पूरा कट जाएगा और इनटू में बचेगा एक्स स्क्वायर। अब हम इसकी लिमिट निकाल लेते हैं। This will be equal to limit n tending to infinity, ऊपर से आपको मिलेगा one plus one upon n और नीचे से हमें मिला one plus two upon n और अंडर रूट में one plus one upon n x square. अब आप इसमें एन को इन्फिनिटी रख करके देखिए, कभी भी इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म नहीं बनेगा। सिंपल सा फंडा है कि एन को ऊपर नीचे से कॉमन ले लो, एन को डिवाइड में ले आओ, वन अपॉन एन डिवाइड में है, टू अपॉन एन डिवाइड में, एन डिवाइड में रहेगा तो इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म कभी नहीं आती। एन को इन्फिनिटी रखने पर ऊपर से मिलेगा one plus zero, something upon infinity zero होता है, नीचे से मिलेगा one plus two upon infinity यानी कि जीरो, अंडर रूट में वन प्लस जीरो और इंटू एक्स स्क्वायर, और इसको सिंप्लीफाई करके एक्स स्क्वायर आपको मिलेगा। यानी कि जो यहाँ पर U N plus one upon U N की वैल्यू है वो हमारी एक्स स्क्वायर आ जाएगी। यानी कि पूरा का पूरा जो टेस्ट है इस एक्स स्क्वायर पर ही डिपेंड करता है। ठीक है, रेशियो टेस्ट जो है पूरा का पूरा इस एक्स स्क्वायर पर डिपेंड करता है। Then by ratio test, then by ratio test, जो हमारा रेशियो टेस्ट होता है, रेशियो टेस्ट ये कहता है कि अगर जो हमारी लिमिट आती है U N plus one upon U N की, अगर वो लेस देन वन है तो कन्वर्जेंट, ग्रेटर देन वन है तो डाइवर्जेंट, अगर इक्वल वन है तो रेशियो टेस्ट फेल हो जाएगा। तीनों कंडीशन हमें लिखनी होगी यहाँ पर, ठीक है ना। Summation U N is convergent.
समेशन यूएन हमारा कन्वर्जेंट सीरीज होगा यदि ये लिमिट जो आई है एक्स स्क्वायर ये लेस देन वन हो जाए, ठीक है। अगर ये एक्स स्क्वायर की वैल्यू लेस देन वन आती है, अगर ये x square less than one आता है तो कन्वर्जेंट। दूसरा समेशन यूएन हमारा होगा डाइवर्जेंट, सीरीज जो है हमारी डाइवर्जेंट होगी यदि ये जो लिमिट आपने निकाली है एक्स स्क्वायर की, एक्स स्क्वायर ये आपकी वन से बड़ी हो जाए। तीसरा ये रेशियो टेस्ट फेल हो जाएगा, रेशियो टेस्ट फेल, ये रेशियो टेस्ट फेल होगा यदि ये एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू आपने निकाली है वन के बराबर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रेशियो टेस्ट से दो आंसर तो मिल गए कि लेस देन वन पर कन्वर्जेंट, ठीक है, x square greater than one पर डाइवर्जेंट, लेकिन जो तीसरा केस है ये आप फाइंड नहीं कर पाए यहाँ पर x square equal to one वाला। तो यानी कि हमें एक्स स्क्वायर को वन रखना होगा और कोई दूसरा टेस्ट वहाँ पर लगाना होगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने यूएन निकाला था, ठीक है, यूएन में एक्स स्क्वायर को वन रखेंगे और केस बनेगा ये हमारा, हेडिंग डाल देता हूँ four, four x square equal to one, x square equal to one, equation one gives, equation one में वैल्यू रखेंगे। अगर एक्स स्क्वायर को इक्वेशन वन में हम रखें वन, एक्स स्क्वायर की जगह पे वन रखें तो इक्वेशन वन हमारी ये है। इसमें अगर एक्स स्क्वायर को वन रखते हैं तो ऊपर बन जाएगा हमारा वन की पावर, एक्स की पावर टू को कॉमन ले लेंगे एन माइनस वन, और एक्स स्क्वायर को रखना है वन तो वन की पावर एन माइनस वन बनेगा, और वन की पावर अगर आप एन माइनस वन करते हैं तो वो हमेशा वन वैल्यू देगा, वन की तो कितनी भी पावर कर लीजिए आप वन ही आएगा छोड़ के इन्फिनिटी को, ठीक है। तो ये हमें ऊपर से वन वैल्यू मिलेगी, नीचे से मिलेगा n plus one root n, यानी कि अगर हम एक्स स्क्वायर को इसमें वन रख दे तो ये मिलेगा आपको one upon n plus one root n. इसको मैं नीचे डायरेक्टली लिख देता हूँ one upon n plus one root n. तो यूएन हमें मिलेगा x square equal to one पर one upon n plus one root n, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको कोई दूसरा टेस्ट लगाना होगा। दूसरा टेस्ट यदि एन कॉमन आ जाए तो कंपैरिजन टेस्ट लगता है, अगर कॉमन ना आए तो जो सबसे लास्ट में पढ़ाऊँगा आपको राबेज टेस्ट वो लगेगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो ऊपर नीचे से इजीली एन कॉमन आ रहा है, है ना। एन को अगर कॉमन ले तो यहाँ से मिलेगा आपको one plus one upon n और एन आ जाएगा कॉमन, एक रूट एन पहले से है, इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन एन की power three by two root n और एन मिलकर के एन की पावर थ्री बाई टू हो जाएगा और इनटू में आएगा one upon one plus one upon n. Comparison test लगाने के लिए ये जो हमारा आता है इसको हम पी सीरीज मानते हैं और वी एन के बराबर कंसीडर करते हैं। लेट मैंने यहाँ पर वी एन को कंसीडर किया वन अपॉन एन की पावर थ्री बाई टू, ठीक है। Therefore U N upon V N की लिमिट निकाली। अगर आप U N upon V N की लिमिट फाइंड करते हैं।
ठीक है, ये मैंने बताया था आपको, मेरे वाले मेथड से ये पूरा पूरा इससे कट जाएगा, बचेगा कितना हमारा one upon one plus one upon n बचेगा। एन को हम इन्फिनिटी रखेंगे तो one upon one plus zero आएगा, जिसको सॉल्व करके वन आएगा, जो कि जीरो के बराबर नहीं है, साथ ही साथ में एक फाइनाइट वैल्यू भी आएगी। तो कंपेरिजन टेस्ट यहाँ पर लग जाएगा। कंपेरिजन टेस्ट ये कहता है कि अगर u n upon v n की लिमिट जीरो के बराबर ना हो, साथ में साथ ही साथ में कोई फाइनाइट वैल्यू आए, तो दोनों की दोनों सीरीज एक साथ कन्वर्ज और डाइवर्ज करेगी। देयरफॉर या हेयर जो हमारी समेशन वी एन सीरीज है वो हमेशा हम एक पी सीरीज बनाते हैं, एन की पावर थ्री बाई टू एक पी सीरीज है, इज ए पी सीरीज, और पी सीरीज है यहाँ पर विद पी की वैल्यू, पी की वैल्यू यहाँ पर है three by two, three by two होता है वन से बड़ा, और पी सीरीज में अगर पी की वैल्यू वन से बड़ी होती है तो सीरीज कन्वर्जेंट होती है। इसका मतलब जो समेशन वी एन है वो हमारी कन्वर्जेंट सीरीज है। समेशन वी एन कैसी कन्वर् सीरीज है? कन्वर्जेंट सीरीज है। और कौन सा केस आपने लिया है? ये आपने लिया है x square equal to one वाला। ये मत भूलिएगा क्योंकि जब जहाँ पर रेशियो फेल हुआ था ना, x square equal to one पर फेल हुआ था, ये हमने x square equal to one के लिए सॉल्व किया है। और अगर वी एन कन्वर्जेंट है तो by the comparison test summation u n भी हमारी कन्वर्जेंट होगी। किसके लिए? For x square equal to one के लिए। ठीक है, आप चाहे तो लास्ट में आंसर को कंबाइन कर सकते हैं। लेस देन वन पे हमारा जब x square less than one था तो कन्वर्जेंट था, साथ में इक्वल पर भी हमारा क्या है, कन्वर्जेंट है, तो दोनों को मर्ज कर देंगे। X square less than equal to one पर तो हो जाएगा कन्वर्जेंट आंसर, ठीक है, और x square greater than one पर हो जाएगा आंसर हमारा डाइवर्जेंट। तो इस तरीके से आप रेशियो टेस्ट लगा सकते हैं क्वेश्चन में, और रेशियो टेस्ट फेल होने पर एक्स वाले क्वेश्चन में हमेशा रेशियो टेस्ट फेल होता है, फिर वहाँ पे आपको कंपैरिजन टेस्ट लगाना होता है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया है। लास्ट में जो आपका SEQUENCE SERIES में टेस्ट है वो है राबेज टेस्ट। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि जो, अ, रेशियो टेस्ट फेल होने पर कंपैरिजन से नहीं हो पाते, मतलब जिसमें हम एन ऊपर नीचे से कॉमन नहीं ले पाते, तो उस केस में हमें राबेज टेस्ट लगाना होता है। राबेज टेस्ट की डेफिनेशन समझ लेते हैं कि इसको हम कब यूज करते हैं, व्हेन रेशियो टेस्ट फेल। ये याद रखिएगा, इसको हम तभी यूज करते हैं जब रेशियो टेस्ट फेल हो जाए। दूसरा ये पॉजिटिव टर्म सीरीज के लिए होता है। इसकी डेफिनेशन समझ लेते हैं कि समेशन यूएन अगर हमारा कोई पॉजिटिव टर्म सीरीज है और इस प्रकार से पॉजिटिव टर्म सीरीज है कि आपने लिमिट निकाली n tending to infinity n into u n upon u n plus one minus one, इस एक्सप्रेशन की लिमिट निकालनी है, मतलब u n upon u n plus one में से माइनस वन करना है और फिर एन की मल्टीप्लाई करनी है, फिर लिमिट निकालनी है, और हमने मान लिया कि लिमिट एल के बराबर आई, तो इस एल पर ही डिपेंड करती है पूरी सीरीज की कन्वर्जेंसी या पूरी सीरीज का बिहेवियर। अगर एल की वैल्यू ब-, बड़ी हो जाए वन से, मतलब अगर एल ग्रेटर देन वन है तो सीरीज होती है by the Raabe's test convergent. अगर एल की वैल्यू हो जाए लेस देन वन तो सीरीज होती है by the Raabe's test divergent, और ये राबेज टेस्ट भी फेल हो जाएगा यदि यहाँ पर लिमिट आ जाए हमारी वन के बराबर।
ध्यान रखना, डेफिनेशन अच्छे से याद करने क्योंकि डेफिनेशन भी एग्जाम में आती है। रेशियो टेस्ट में कन्वर्जेंट के लिए एल लेस देन वन था, लेकिन राबेज में उल्टा है, एल ग्रेटर देन वन है। ये कंडीशन की याद रखिएगा। रेशियो में एल लेस देन वन होता है और राबेज में क्या होता है, कन्वर्जेंट के लिए एल ग्रेटर देन वन होता है। एल ग्रेटर देन वन पे राबेज जो है कन्वर्जेंट होता है। डेफिनेशन अच्छे से याद करके चले, समझ के चले, तभी हो पाएगा। अप्लाई कब करना है ये मैंने आपको बता ही दिया कि जब रेशियो टेस्ट फेल होगा, एक तो आपको तब लगाना है, दूसरा कंपैरिजन टेस्ट अप्लाई ना हो प-, हो पाए, comparison test can not be applied, comparison test apply ना हो पाए और रेशियो टेस्ट फेल हो जाए। कंपैरिजन टेस्ट कब अप्लाई नहीं होने का, जब एन ऊपर नीचे से आप कॉमन नहीं ले पाएंगे तो कंपैरिजन टेस्ट अप्लाई नहीं होगा। तो उस केस में हमें राबेज टेस्ट पर आना होता है, जो कि आपके सिलेबस का लास्ट टेस्ट है। इसका भी एक एग्जांपल देख लेते हैं। इस सीरीज की कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी हमें चेक करनी है। सीरीज की कन्वर्जेंसी डाइवर्जेंसी चेक करने के लिए यहाँ पे हमें इसकी एंथ टर्म बनानी होगी और एंथ टर्म को बनाने के लिए एंथ टर्म को बनाने के लिए हमें पहली टर्म को लीव करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि अगर फर्स्ट टर्म आप लेते हैं तो उसकी आप एंथ टर्म बनाने में, में दिक्कत आएगी बहुत ज्यादा। और चूंकि इनफाइनाइट सीरीजेस में इनफाइनाइट टर्म है, अगर एक आध टर्म को आपने लीव कर भी दिया तब हमारी सीरीज की कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो एक आध टर्म को आप लीव कर सकते हैं। ठीक है, अब कुछ, कुछ स्टूडेंट का डाउट होगा कि अगर हमने गलती से एक आध टर्म को लीव करके फिर सॉल्व कर दिया, नो प्रॉब्लम, आंसर आप लीव करें या ना करें आंसर पे कोई चेंज नहीं आता है। सीरीज कन्वर्जेंट है तो कन्वर्जेंट ही आएगी, डाइवर्जेंट है तो डाइवर्जेंट ही आएगी। ठीक है, तो यहाँ पर पहली टर्म से हमारा जो है, अ, एंथ टर्म नहीं बनेगा, तो हमने पहली टर्म को लीव करके फिर समेशन यूएन लेट किया। तो मैं लिख देता हूं leaving first term, leaving first term, पहली टर्म को मैंने कर दिया लीव एंड लेट, और जो भी आपका बना है उसको हमने समेशन यूएन के बराबर लेट कर लिया। पहली टर्म को मैंने लिखा one upon two into x, दूसरी टर्म को मैंने लिखा one into three upon two into four into x square, तीसरी टर्म को मैंने लिखा one into three into five upon two into four into six और एक्स की power three plus dot dot dot. अब हमें इस सीरीज से एंथ टर्म फाइंड करनी है। Then हम यहां पर एंथ टर्म फाइंड करेंगे जो कि यूएन होगी। एंथ टर्म को फाइंड करने के लिए आपको सीरीज का पैटर्न देखना होगा। हर टर्म में एक्स की पावर है, पहली टर्म में एक्स की पावर वन है, दूसरी टर्म में एक्स की पावर टू है, तीसरी टर्म में एक्स की पावर थ्री है। इसका मतलब आपको इससे पैटर्न मिल गया होगा कि जो एंथ टर्म आएगी उसमें एक्स की पावर एन आएगी। ठीक है, एक्स की पावर वन पहली टर्म में, एक्स की पावर टू दूसरी टर्म में, तो इसका मतलब एन टर्म में एक्स की पावर एन आएगी। दूसरा पैटर्न देखिए, पहली टर्म का न्यूमिनेटर देखो जिसमें वन आया, दूसरी टर्म का न्यूमिनेटर देखो जिसमें वन भी आया साथ में थ्री आ गया। तीसरी टर्म का न्यूमिनेटर देखो जिसमें वन भी आया, थ्री भी आया और साथ में फाइव आ गया। मतलब एक एक टर्म बढ़ती जा रही है, ठीक है। पहले वन आया, फिर भी, फिर अगली टर्म में भी वन आया, उससे अगली टर्म में भी वन आया, लेकिन एक एक टर्म बढ़ती चली गई। वन के बाद क्या आया? थ्री, और थ्री के बाद क्या आया? फाइव। एक एक टर्म बढ़ रही है, इसका मतलब ये एक सीरीज है। सीरीज का नेचर खुद कहता है कि अगर सभी टर्म वन से स्टार्ट हुई है, इसका मतलब nth term भी कहां से स्टार्ट होगी? वन से ही स्टार्ट होगी। तो जैसे आपका न्यूमिनेटर का बिहेवियर है, हर टर्म वन से स्टार्ट है तो nth term भी वन से स्टार्ट होगी। वन के बाद थ्री आएगा, थ्री के बाद फाइव आएगा, जाएगा कहां तक? जाएगा nth term तक। One three five, one three five एक एपी है, एपी का nth term a plus n minus one into d वाले फॉर्मूले से थ्री माइनस वन टू आएगा। इसको सिंप्लीफाई करके आपको मिलेगा टू एन माइनस टू, और इसको सिंप्लीफाई करके आपको मिलता है टू एन माइनस वन, यानी कि आपकी जो सीरीज का nth term है ऊपर न्यूमिनेटर में वो टू एन माइनस वन तक जाएगा। सेम पैटर्न आप देखिए डिनोमिनेटर वाला। अगर आप डिनोमिनेटर में देखते हैं तो डिनोमिनेटर में पहली टर्म में टू आया, दूसरी टर्म में टू आया और साथ में एक टर्म और बढ़ गई फोर, तीसरी टर्म भी टू से ही स्टार्ट हुई और साथ में फोर आया और एक टर्म और बढ़ गई सिक्स। इसका मतलब पहली टर्म भी टू से स्टार्ट हुई, दूसरी टर्म भी टू से स्टार्ट हुई, तीसरी टर्म भी टू से स्टार्ट हुई। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि जो nth term है ना वो भी टू से ही स्टार्ट होगी। टू के बाद आएगा फोर, फोर के बाद आएगा सिक्स। जाना कहां तक है? जाना है टू फोर सिक्स की एन टर्म तक। इसकी एन टर्म निकाल दो, two plus n minus one into d, four minus two two. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो two plus two n minus two solve करके टू एन आएगा, यानी कि हमें जाना कहां तक है? टू एन। तो इस तरीके से हम इस सीरीज का nth term find कर सक-, कर सकते हैं। आपने सीरीज को ही देख लिया होगा कि सीरीज में कुछ डिफरेंट पैटर्न है। यहाँ पर हर टर्म में सेम वैल्यू थी, यहाँ भी वन से स्टार्ट हुआ, यहाँ पर भी वन से स्टार्ट हुआ, यहाँ पर भी वन से स्टार्ट हुआ, तो nth term भी वन से स्टार्ट होकर के इस तरीके से जाएगी। और यहाँ पर टू फोर सिक्स भी आपका nth term तक जाएगा, टू एन तक। ऑब्वियसली आपको दिख गया होगा कि यूएन में अगर x को हटा दे तो ऊपर नीचे से आप n common नहीं ले सकते, क्योंकि ये एक सीरीज है और ये भी एक सीरीज है, n common नहीं लिया जा सकता। अगर n common नहीं लिया जा सकता तो इसमें हम लास्ट में जब जहां पर रेशियो टेस्ट फेल होगा वहां पर कंपैरिजन टेस्ट नहीं लगा सकते, इसीलिए इसमें लास्ट में जो है राबेज टेस्ट हमें अप्लाई करना होगा। कैसे करते हैं वो जान लेते हैं। इसको मैं डाल लेता हूँ इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, n को n प्लस वन रख करके u n plus one निकालना है। N को अगर n प्लस वन रखे तो x की पावर n में n को l प्लस वन रखने पर x की पावर n प्लस वन आ जाएगा। इस सीरीज में भी n को n प्लस वन रखेंगे तो वन थ्री फाइव, और n को n प्लस वन अगर यहां पर रखेंगे तो two into n plus one minus one आएगा। इसको सॉल्व करके मिलेगा two n plus two minus one, और सॉल्व करके मिलेगा आपको टू एन प्लस वन।
टू एन प्लस वन. ऐसे ही नीचे वाली जो सीरीज़ है उसमें भी टू फोर सिक्स और एन को एन प्लस वन रख देंगे तो ये आपको two into n plus one मिलेगा। इसको सॉल्व करके मिलेगा मल्टीप्लाई करके टू एन प्लस टू, ठीक है। तो ये हमारी जो है एन को एन प्लस वन रखने पर मिलेगा। और एन को एन प्लस वन रखने पर एक काम आपको याद से करना है कि इससे पहली टर्म भी लिखनी है। इससे पहली टर्म कौन सी होगी? यही होगी जो यहाँ पर है, टू एन माइनस वन, इससे पहली टर्म होगी। और इससे पहली टर्म होगी ये जो यहाँ पर लिखी हुई है टू एन, क्योंकि एक ये उससे अगली टर्म ही तो हम बना रहे हैं, तो वही टर्म जो कि तो आपको लिख देनी है। या फिर दूसरा कॉन्सेप्ट कि दो दो का डिफरेंस है, वन थ्री फाइव, कितने का डिफरेंस है? दो दो का डिफरेंस है, तो यहाँ से आप टू एन प्लस वन से टू को घटा दो, दो दो का डिफरेंस है तो कितना आएगा? यहाँ से आपको टू एन माइनस वन मिलेगा, जो कि पहली टर्म होगी जो कि मैंने यहाँ पर लिखी है। या तो आप वही देख करके लिख दीजिए या दो घटा करके लिख दीजिए, क्योंकि दो दो का डिफरेंस है। ऐसे ही डिवाइड में देखिए आप, डिवाइड में जो टू एन प्लस टू है उससे पहली टर्म हमने टू एन लिखी है, क्योंकि टू एन ये हमारी यहाँ पर लिखी हुई थी। या फिर आप अगर ऐसा नहीं लिखना चाहते तो टू एन प्लस टू से पहली टर्म बनानी है, इससे जस्ट पहली टर्म, तो हमें क्या करना होगा, इसमें दो दो का अंतर है, टू फोर सिक्स, दो दो का डिफरेंस है, तो इसमें से टू को घटा देंगे तो ये कटने पर आपको टू एन मिलेगा, यानी कि पहली टर्म मिल जाएगी। तो दो मेथड है, या तो आप पैटर्न को देख करके उसके अकॉर्डिंग लिखो, बेटर तो यही रहेगा कि आपने यहाँ पर जो लिख रखा है ना वही लिख दो उससे पहले टू एन माइनस वन और टू एन, ज्यादा आपको सोचना नहीं है इसमें। तो ये हमारा यूएन निकल गया, यूएन प्लस वन निकल गया। रेशियो टेस्ट हमें लगाना है तो दोनों को डिवाइड करना होगा। Therefore U N plus one को डिवाइड लगाएँगे यूएन से, तो यू एन प्लस वन की वैल्यू है वन थ्री फाइव और हमें जाना है टू एन माइनस वन और two n plus one, divide में टू फोर सिक्स और ये हो जाएगा आपका टू एन और टू एन प्लस टू, और साथ ही साथ में वहाँ पर है x की पावर एन प्लस वन, जिसको मैं लिख दूँगा ऊपर x की पावर n into x की पावर वन, अलग अलग करके लिखा है ताकि कैंसिल कर सके हम इजीली, ठीक है। जब डिवाइड में लिखोगे un, ठीक है, डिवाइड में ये आएगा, लेकिन मैं इसको ऊपर ले जाके लिखूँगा, ऊपर ले जाके लिखूँगा तो ये रिवर्स हो जाएगा। टू फोर सिक्स वाली टर्म तो पहुँच जाएगी ऊपर, ठीक है, और जो वन थ्री फाइव वाली टर्म है वो आ जाएगी डिवाइड में, इनटू में x की पावर n, जो कटेगा काट देंगे। यहाँ पर देखा जाए तो x की पावर n से x की पावर n कट जाएगा, और यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये सारा कटेगा, ऐसे ही टू फोर टू एन से टू एन तक ये सारा कटेगा। तो ये एक टर्म पहले लिखने का ये फायदा है, इससे ये पता लग जाता है कि कहाँ तक वैल्यू कटेगी। तो यहाँ पर आपने देखा टू एन तक सारा कट गया और ये भी आपका टू एन माइनस वन तक सारा कट गया। तो इसलिए एक टर्म को लिखना होता है पहली टर्म को। तो U N plus one upon U N की जो वैल्यू है हमारी वो आई यहाँ से टू एन प्लस वन।
ये आपका टू एन प्लस टू और x की पावर वन यानी कि x, ठीक है, ये हमारी u n plus one upon u n की वैल्यू आई, इसको इक्वेशन टू में डाल देता हूँ। अब हमें इसकी लिमिट निकालनी है, देयरफॉर इसकी लिमिट निकालेंगे। लिमिट निकालने के लिए ये मैंने आपको बताया था, अगर u n plus one upon u n की आपको लिमिट निकालनी है तो इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी से बचने के लिए आपको n को ऊपर नीचे से कॉमन लेना होगा। तो मैं directly two n plus one में से भी n कॉमन ले लेता हूं, तो two plus one upon n मिलेगा। टू एन प्लस टू में से भी n को कॉमन ले लेता हूं, two plus two upon n मिलेगा और इन टू में x रहेगा। ऐसा करने से n से n कटेगा और n को इन्फिनिटी रखने पर ऊपर से आपको मिलेगा टू प्लस जीरो, नीचे से आपको मिलेगा टू प्लस जीरो और इंटू एक्स, और टू से टू ये कट जाएगा, है ना, ये भी हमारा कट जाएगा, इक्वल टू में एक्स आएगा, यानी कि यहाँ पर जो लिमिट आई है वो एक्स आई है by using the ratio test. तो हमने रेशियो टेस्ट की डेफिनेशन लगाई और रेशियो टेस्ट की डेफिनेशन से लिमिट एक्स आई है। एक बात हमेशा याद रखिएगा, जो मेथड मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप यही अप्लाई करते हैं क्वेश्चन में तो एक्स वाले क्वेश्चन में ज्यादातर 90% क्वेश्चन में ऐसा होता है कि या तो लिमिट एक्स आएगी या लिमिट एक्स स्क्वायर आएगी। 90% क्वेश्चन है इससे जिससे हो जाते हैं, या तो लिमिट एक्स आती है या एक्स स्क्वायर। जैसे कि इससे पिछले वाले क्वेश्चन में लिमिट एक्स स्क्वायर आई थी, इस वाले क्वेश्चन में लिमिट एक्स आई है। तो कंपेरिजन टेस्ट ये कहता है कि इस एक्स पर ही हमारा जो है, इस एक्स पर ही सीरीज का कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस डिपेंड करती है। ठीक है, मैं लिख देता हूं यहां पर, then by, then by ratio test, ratio test हमें ये कहता है नंबर वन, समेशन यूएन जो है वो कन्वर्जेंट होगा यदि ये x की वैल्यू लेस देन वन हो। दूसरा, समेशन यूएन जो है वो डाइवर्जेंट होगा यदि ये x की वैल्यू ग्रेटर देन वन हो। तीसरा, टेस्ट जो है आपका रेशियो टेस्ट जो है वो फेल हो जाएगा। ठीक है, ratio test fail, ratio test fail, ratio test fail होगा यदि ये x की वैल्यू इक्वल टू वन हो जाए। x की वैल्यू वन होने पर ये टेस्ट फेल हो जाएगा। ठीक है, यानी कि हमें दो आंसर मिल गए, x लेस देन वन पे कन्वर्जेंट, x ग्रेटर देन वन पे डाइवर्जेंट। अभी तीसरा वाला केस बचा हुआ है, यानी कि x इक्वल टू वन पर जहां पर रेशियो टेस्ट फेल हुआ है वहां पर आपको कोई दूसरा टेस्ट लगाना होगा। तो अब हम लेते हैं four x equal to one वाला केस। अगर x इक्वल टू वन वाला केस ले तो इक्वेशन वन में रखो, put x equal to one in equation one में रखना है और साथ में इक्वेशन टू में रखना है, दोनों में रखना है। इक्वेशन वन से तो ये पता लगेगा कि इसमें कंपैरिजन क्यों नहीं लग रहा। One three five dot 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 two n minus one ऊपर है और नीचे हमारा है two four six dot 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 two n.
और x की वैल्यू वन रखने पर वन की पावर n, जिससे कि आपको वन ही मिलेगा। और यहाँ पर आपने x को वन रखा तो इससे आपको u n plus one upon u n की वैल्यू मिलेगी, जो कि two n plus one upon two n plus two होगा। ये हमने इसलिए लिखा है ताकि आपको पता लग जाए कि इसमें कंपेरिजन क्यों नहीं लग रहा। कंपेरिजन तब लगता है यदि आप n को ऊपर नीचे से, जैसे लास्ट क्वेश्चन में किया था, n को ऊपर नीचे से आप कॉमन ले लेते और इजीली आपका कंपैरिजन टेस्ट लग जाता। लेकिन यहाँ पर ये सीरीज है, ऊपर भी नीचे भी एक सीरीज है, ठीक है, एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, तो इसमें हम n को ऊपर नीचे से ऐसे कॉमन नहीं ले सकते, तो यहाँ पर जो कंपैरिजन टेस्ट है वो नहीं लगेगा, और कंपैरिजन टेस्ट नहीं लगेगा तब आपको राबेज पर आना है। तो उसका मतलब अब यहाँ पर हमें राबेज टेस्ट अप्लाई करना है, और राबेज टेस्ट की डेफिनेशन ये कहती है आपको, राबेज टेस्ट की डेफिनेशन आपको ये कहती है कि आपको लिमिट निकालनी है n tending to infinity n into u n upon u n plus one minus one की, इस एक्सप्रेशन की लिमिट निकालनी है। यानी कि पहले हमें इस इक्वेशन को रिवर्स करना होगा, रिवर्स करके आपको u n upon u n plus one की वैल्यू मिलेगी two n plus two upon two n plus one. फिर डेफिनेशन ये कहती है कि फिर इसमें से माइनस वन करना है, तो बोथ साइड माइनस वन कर दूंगा मैं, u n upon u n plus one minus one, और इधर भी two n plus two upon two n plus one minus one, LCM लेके सॉल्व कर लेंगे, two n plus one LCM आएगा, ऊपर से मिला two n plus two minus two n plus one, ऐसा करने से टू एन से टू एन कट जाएगा और टू माइनस वन की वैल्यू वन आएगी, तो one upon two n plus one मिलेगा हमें, ठीक है। टू एन से टू एन कट जाएगा और टू माइनस वन वन मिलेगा, तो one upon two n plus one मिलेगी इसकी वैल्यू। बोथ साइड एन की मल्टीप्लाई कर देंगे, अगर एन की आप मल्टीप्लाई करते हैं बोथ साइड, इससे आपको मिलेगा n upon two n plus one. अब हमें इसकी निकाल लेनी है लिमिट, ठीक है, अभी हम इसकी लिमिट निकाल लेंगे by using Raabe's test. This implies, इसमें अगर लिमिट लगाएंगे इस साइड में भी लिमिट लग जाएगी, और ये अगर लिमिट आप यहाँ पर लगाते हैं तो n को इन्फिनिटी रखने पर ऊपर भी इन्फिनिटी बनेगा, नीचे भी इन्फिनिटी, तो इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी फॉर्म बनेगा। इसको रिमूव करने का मैंने सिंपल तरीका आपको बताया है कि आप n को ऊपर नीचे से कॉमन लेके कैंसिल आउट करो और n को डिवाइड में ले आओ। देखो n यहाँ पर डिवाइड में आ गया, तो समथिंग अपॉन इन्फिनिटी जीरो होता है, तो इसमें n को इन्फिनिटी रखने पर ऊपर से मिला वन, नीचे से मिला टू, और प्लस ऊपर से मिला वन, नीचे से मिला two, plus one upon infinity की वैल्यू जीरो। इसको सॉल्व करके वन अपॉन टू आएगा जो कि लेस देन वन होगा। तो ये वन अपॉन टू वैल्यू आई है जो कि वन से छोटी है। तो राबेज टेस्ट में मैंने बताया था अगर वैल्यू ग्रेटर देन वन आती है तो कन्वर्जेंट, लेस देन वन आती है तो डाइवर्जेंट। तो इसका मतलब यहाँ पर ये लेस देन वन हमारी जो है लिमिट आई है, इसका मतलब ये सीरीज हमारी डाइवर्जेंट है। This implies by Raabe's test, बाई राबेज टेस्ट, जो हमारा राबे टेस्ट है, समेशन यू यू एन जो है वो डाइवर्जेंट सीरीज होगी, डाइवर्जेंट सीरीज होगी for x equal to one वाले केस के लिए। तो हमने राबेज टेस्ट से बहुत इजीली यहाँ पर बताया कि x इक्वल टू वन जहाँ पर रेशियो टेस्ट फेल हुआ था वहाँ पर राबेज टेस्ट से सीरीज डाइवर्जेंट आएगी। लास्ट में आप दोनों को मर्ज कर सकते हैं, ऊपर आपका x लेस देन वन पे कन्वर्जेंट था और x ग्रेटर देन वन पे डाइवर्जेंट था, और यहाँ पर इक्वल टू वन पे भी डाइवर्जेंट है, तो यहाँ पर इक्वल का साइन लगा देंगे। तो इस केस में तो आएगा आंसर कन्वर्जेंट और इस केस में आएगा आंसर डाइवर्जेंट। दोनों को मर्ज करके भी आप लिख सकते हैं, अगर बिना मर्ज करे भी लिखेंगे तब भी नंबर पूरे मिल जाते हैं वैसे। तो इस तरीके से मैंने आपको SEQUENCE और SERIES का ही रिवीजन कराया, जिसमें SEQUENCE और SERIES का सारा पोर्शन मैंने कवर कर दिया और इसमें तीन जो इंपॉर्टेंट टेस्ट थे वो भी मैंने आपको बताए। आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो लेकर के आता हूँ FOURIER SERIES के ONE SHOT की, ठीक है। डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप जानते हैं कि आपके इस चैनल पर मैथमेटिक्स वन, मैथमेटिक्स टू, थ्री, फोर, डीएसटीएल जो आप सेकंड ईयर में पढ़ेंगे, सबकी वीडियोस ऑलरेडी बनी हुई है, ठीक है। और उनको मैं डे बाय डे अपडेट भी कर रहा हूँ, है ना। ONE SHOT REVISION में ला, ला रहा हूँ हर, हर सब्जेक्ट को लेकर के मैथमेटिक्स के। तो आप ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को बताएँ हमारे चैनल के बारे में, है ना। ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करें, शेयर करें अपने दोस्तों को, ठीक है। बस इतनी ही रिक्वेस्ट है, इससे मोटिवेशन मिलता रहेगा हमें, ठीक है। Thank you for watching.